यहाँ चलते हैं। चलें जी, तो लास्ट क्लास में हमने जो अपना काम किया था, लास्ट क्लास में हमारा क्या काम था?
Short
शॉर्ट सर्किट्स हमने पूरे पूरे देख लिए थे कि शॉर्ट सर्किट्स हमारे क्या काम कर रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं हमारी शॉर्ट सर्किट्स क्या काम करते हैं हमारे। सही है, फिर आगे।
सर वो आपने पढ़ाया था ना एंड ऑपरेटर और ऑपरेटर्स।
हाँ जी, फिर हाँ, शॉर्ट सर्किट्स ठीक है, इतना तक ठीक है, आगे फिर आगे।
सर वो मैंने रिकॉर्डिंग नहीं सुनी।
क्लास में सबसे ज़्यादा आपने बताया कि सर समझ आ गई है,
नहीं उस टाइम समझ आ गई थी, मतलब मैंने एक दफ़ा रिकॉर्डिंग नहीं सुनी।
तो क्यों नहीं सुनी? आप भी बिजी थी, बिजी थी
जी सर थोड़ा सा।
क्लासेस क्यों एंड ले रहे हैं हम लोग यार यहाँ पे आके? आप लोग सारे इतने ज़्यादा बिजी हो,
सर नहीं वो प्रोजेक्ट का एंड चल रहा है तो उस वजह से फिर वो।
सभी लोग इतने ज़्यादा बिजी हैं और फिर भी आप, मैं तो आपको दाद देता हूँ कि आप लोग इतनी ज़्यादा अपने बिजी स्केड्यूल में से थोड़ा सा टाइम मेरे लिए निकालते हैं यहाँ पे कि चलें सर को भी थोड़ा सा टाइम देते हैं। थोड़ा सा जो है ना, मेरी रिक्वेस्ट है कि थोड़ा सा मुझे और ज़्यादा टाइम दे दें, थोड़ा सा आपको उस बिजी स्केड्यूल में से, ताकि मैं जो है ना, मैं भी थोड़ा कुछ कर सकूँ अपना काम। हाँ, सभी लोग थोड़ा सा अपना जो टाइम मैनेज करें, अपने स्केड्यूल को थोड़ा सा सेट करें यार। अच्छा जी, चलें अब हम लोग क्या काम करते हैं अपना यहाँ पे आ, आज हम लोग अपना क्या काम करना है, आज हम लोग अपना स्टार्ट करना है एक और हुक। हम लोग ने अब तक एक आ, सिर्फ और सिर्फ एक हुक देखा है, वो कौन सा हुक है?
New state.
यूज स्टेट का हमारा वो हुक था हमारे पास, और वो क्या काम कर रहा था हमारे पास भला? यूज स्टेट का हुक जो था हमारे पास, वो कुछ ये काम कर रहा था कि हम लोग उसके अंदर जो है री रेंडरिंग कर सकते हैं। हमारी जो री रेंडरिंग है वो पॉसिबल थी उसके अंदर आकर, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या सीन है, अब हमारे पास एक तरह का और हुक आ गया है, और वो हुक है हमारे पास हमारा useEffect. और ये जो useEffect का हुक है ये हमारा क्या काम कर रहा होता है, जो हमारे पास हमारा useEffect का हुक है ये मेनली ये काम कर रहा होता है कि आपकी जो है ना साइड इफेक्ट सारे परफॉर्म कर रहा होता है। अब साइड इफेक्ट से क्या मतलब है कि साइड इफेक्ट परफॉर्म करने से क्या मतलब है? लेट्स सपोज हम लोग क्या काम करते हैं, आ, हम लोग कोई का, ऐसा काम करते हैं जो कि हमारे आउट ऑफ द कंपोनेंट काम हो रहा होता है। आउट ऑफ द कंपोनेंट काम होने का क्या मतलब है? लेट्स सपोज हमारे उस वेब पेज के अंदर वो काम नहीं हो रहा, वो काम हो रहा है उस कंपोनेंट के अंदर रह, उस कंपोनेंट से बाहर रहकर कहीं पर। हो सकता है वो हमारा टाइटल चेंज हो रहा हो, हो सकता है हमारा वो ये वेब पेज हो जो कि छोटा बड़ा हो रहा हो, रिसाइजिंग हो रही हो उस चीज़ की, कुछ इस तरह का हो सकता है। इस तरह की चीज, डिफरेंट चीज़ें जो हो सकती हैं वो हमारी उस useEffect के थ्रू होती हैं, या फिर हो सकता है हमारी जो एपीआई फैचिंग होती है वो।
एपीआई फेचिंग क्या चीज़ होती है? अब एपीआई फेचिंग होती है हमारे पास हमारा डेटा। आप किस तरह से जो है अपने डेटा को एक्सेस करते हैं और मैं यहाँ पे आके ना useEffect से भी पहले आप लोगों को जो है ना एक एपीआई के ऊपर लेकर जाना चाहूँगा और वो एपीआई हमारे पास हमारी news API dot O R G ठीक है? हमारी news API dot O R G है तो इसके ऊपर जो है आपने जाना है, जैसे आप जाओगे news API dot O R G के ऊपर या आप लोग पहुंचोगे इस डैशबोर्ड के ऊपर, आप लोगों को अपना ऑब्वियस है अकाउंट बनाना पड़ेगा इसके ऊपर, ठीक है? अब ये जो एक ये एक ऐसी एपीआई हमारे पास इसके अंदर आपको सारा डेटा मिलेगा। हमने अब तक देखा है यार कि हमारा वो जो सारा का सारा डेटा पड़ा हुआ था ना, हमने लाइक जो भी अपना काम किया था, जो भी अपना वो मैपिंग की थी, हमने खुद अपना डेटा क्रिएट किया था। आईडी वन हो जाएगी, टाइटल उसका ये हो जाए, नेम हारिस हो जाए, जो भी चीजें थी वो हमने खुद ऐड की थी, हार्ड कोडेड किया था अपने काम। हार्ड कोडेड उसको नहीं कह सकते, बट हमने खुद अपनी एपीआई बनाई थी। हमारे पास क्या होता है, हमारे पास बनी बनाई APIs होती हैं। अब उन बनी बनाई APIs को हम लोग यूज कर सकते हैं, उनको फेच कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे आके, ठीक है? तो अब हमारा क्या सीन है, अब हम लोग कुछ उसी तरह का काम करने वाले हैं। एक हमारे पास है न्यूज़ एपीआई। अब इस न्यूज़ एपीआई के अंदर क्या चीज़ है, ये न्यूज़ एपीआई के अंदर हमारा वो सारा का सारा वो सारी न्यूज़ हैं जो कि इस टाइम पे ग्लोबली चल रही हैं। ग्लोबली लाइक आप कह लो कि जो भी टॉप हेडलाइंस होंगी आपकी, या जो भी इस टाइम पे न्यूज़ चल रही है, तो जो भी इस टाइम पे दुनिया में चल रहा है, सीएनएन और बीबीसी को ये मेनली टारगेट करता है। उन चैनल्स पर जो भी न्यूज़ इस टाइम पे चल रही हैं वो हमें ये दिखाता है इस एपीआई के अंदर, ठीक है? मेरा अकाउंट बना हुआ है, आपने बना लेना लेना अपना अकाउंट। किस तरह से आप बनाओगे, लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना और यहाँ पे आपका आ जाएगा गेट वन here का ऑप्शन। आपने क्लिक करना है अगर, तो आपके पास ये कुछ चीजें मांगेगा आपसे, फर्स्ट नेम, ईमेल, पासवर्ड वगैरह, और I am not a robot. और मैं एक काम कर रहा हूँ, आप ऐसे किसी का यहाँ पे अकाउंट जनरेट कर देता हूँ। उजैर अपना नजर बताएं, उजैर, और Uzair क्या है आगे, U N,
U N two nine six U M U N नहीं नहीं सिर्फ सिंपल you N sir two nine six two four
अच्छा U N two nine six two four, done है, ओके।
जी।
ये हमारी ईमेल है और उसके बाद मैं आपके लिए पासवर्ड चूज कर रहा हूँ, उजैर वन टू थ्री, ओके। ये मैंने आपके लिए पासवर्ड चूज कर लिया है और उसके बाद I am individual है, not a robot हूँ, और अग्री कर लो इस चीज को, ठीक है। उसके बाद आके सबमिट करें इस चीज़ को। जैसे ही आप सबमिट करोगे इस चीज़ को, ये मैं आपको क्रिएट करके क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि आगे जाके आपको एक टोकन मिलेगा, इसको बोलते हैं हम लोग अपना टोकन, your API की। एपीआई की होती है हमारे पास। इस एपीआई की के बगैर हम लोग क्या काम कर सकते हैं, इसके बगैर हम लोग जो है वो सारा अपना डेटा एक्सेस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अभी अगर उजैर ने ये अपना बनाया है, ये अपना अकाउंट बनाया है, यहाँ पे आके आप में से माहीन उठती हैं और वो अपना अकाउंट बनाती हैं, ऑब्वियसली आपकी न्यूज़ डिफरेंट होंगी इन, इन, इनकी न्यूज़ से, because time change हो रहा होगा, ठीक है। ऑब्वियसली हर टाइम पे सेम न्यूज़ नहीं ना चल रही होती है, तो टाइम जब जैसे चेंज होगा आपकी न्यूज़ चेंज होगी। तो हमारे पास ये एक एपीआई की आई हुई है यहाँ पे आके, और अब अगर आकर मैं ऐसी बैक टू होम के ऊपर क्लिक करता हूँ ना, तो मैं लॉग इन होऊंगा मेरे इस उजैर के अकाउंट से। बैक, इस बैक टू होम के ऊपर जाओ, ये आ गया U N two nine six two four जो भी सी, ठीक है। आप लोग आओगे डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर, और यहाँ पे आप लोग देखोगे ये सारी सारी चीजें। अब यहाँ पे एंड पॉइंट्स के ऊपर आपने आना है, आपको दिख रहे हैं मेरे एंड पॉइंट्स, मैं इसको थोड़ा सा छोटा करूँ ताकि आपको प्रॉपर दिखे। आ, नीचे आ जाओ और इसको मैं जरा सा स्क्रॉल खोलता हूँ, ये ऐसे मुझे नहीं दिख रहा, मैं इसको वैसे ही थोड़ा सा जो है ना बड़ा खोल देता हूँ ताकि आप लोग को ये दिखे। ठीक है, ये एंड पॉइंट्स आपको दिख रहे होंगे, ठीक है, जिसमें हमारे पास एक है एवरीथिंग और एक है टॉप हेडलाइंस। अब एवरीथिंग के अंदर क्या चीजें हैं? एवरीथिंग के अंदर हमारे पास वो सारी सारी चीजें हैं जो कि इस टाइम पे जितनी भी न्यूज चल रही हैं वो सारी आ जाएंगी। मे भी हो सकता है हजार तक हों वो न्यूज, ठीक है। टॉप हेडलाइंस में क्या चीजें हैं, इस टाइम पे जो टॉप हेडलाइंस चल रही हैं वो होंगी। जैसे आप इनमें से किसी के ऊपर भी आकर क्लिक करते हो, एवरीथिंग के ऊपर क्लिक किया, आप लोग चेक करोगे साइड पर आपके पास ये एक तरह का पूरा लिंक उसने प्रॉपर दिया है। इसको मैं बड़ा कर रहा हूं ताकि आप प्रॉपर देखो इस चीज को। पूरा उसने एक मुझे लिंक जनरेट करके दे दिया। मैं क्या काम कर सकता हूं, यहाँ पे आके इस पूरे को कॉपी कर सकता हूँ। गेट को कॉपी नहीं करना, ये हमारे पास गेट रिक्वेस्ट हो कि वो एक गेट रिक्वेस्ट मार रहा है यहाँ पे आके। आगे इस पूरे लिंक को जो है कॉपी करो, इसी के अंदर आप क्या करो कि आगे हमारी एपीआई की भी ऐड की हुई है उसने खुद ही। कंट्रोल सी करो इस चीज को और न्यू टैब पे आओ और इसको कंट्रोल we करो, ठीक है, उसी पूरे के पूरे लिंक को जैसे आप एंटर करोगे ना, आपके पास वो सारा का सारा डेटा आएगा। आप देख सकते हो कि ये डेटा कुछ उसी तरह का डेटा है जो कि मैंने खुद हार्ड कोड किया था, खुद मैंने क्रिएट किया था, बट ये उससे वो डेटा मुझे खुद जनरेट करके दे दिया है, जिसके अंदर क्या-क्या चीजें हैं, ऑथर है, उसका टाइटल है, उसकी डिस्क्रिप्शन है, उसका यूआरएल है, उसका यूआरएल टू इमेज है, इमेज होगी उसकी, पब्लिश एट किस, ये किस टाइम की न्यूज है, कंटेंट उसका क्या है, ठीक है। तो ये सारी सारी चीजें हर एक न्यूज की, अगर आप इसमें से किसी के ऊपर क्लिक करते हैं, let suppose URL to image के ऊपर क्लिक करते हो, वो हमें उसकी इमेज दिखाएगा, ये उसका जो इमेज होगी उसकी न्यूज की वो दिखा रहेगा, ठीक है। तो हम लोग क्या काम कर सकते हैं, इस एक लिंक के थ्रू जो है इस पूरे के पूरे डेटा को जो है ना एक्सेस कर सकते हैं। अब इससे पता है फायदा क्या होगा, इससे फायदा ये होगा कि लाइक हमें अब सेपरेट फाइल नहीं बनानी पड़ेगी हमारे उस कोड की, उस डेटा की, जैसे हमने बनाई थी एक एरे के अंदर मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स, ये उससे पूरी में बना कर दिया। बस हमें इस लिंक की जरूरत है, एक वेरिएबल बनाएंगे और उस वेरिएबल को हम जो वैल्यू असाइन करेंगे वो ये लिंक दे देंगे। Let suppose const URL is equal to ये वाला मेरा पूरा का पूरा लिंक। आगे मैं क्या काम कर सकता हूँ, इस लिंक के अंदर जो जितनी भी न्यूज है वो सबको फेच कर सकता हूँ मैं। फेच का मतलब ये होता है कि आप उनको जो है अपने पास ला सकते हो, यूज कर सकते हो। अब इसका ये मैंने आपको यहाँ पे आके बताया क्यों है, क्योंकि हमने फेचिंग करनी है। useEffect का कह लो जो मेन पर्पस है ना हमारे पास यहाँ पे आके, वो फेचिंग होती है। फेचिंग भी जो काम है वो आपका आउट ऑफ द कंपोनेंट ही काम है। आउट ऑफ द कंपोनेंट इस, इस तरह से वो आपके, आपके वेब पेज में फेचिंग नहीं कर रहा होता, वो फेचिंग कर रहा था डायरेक्ट गूगल से। ये जो लिंक है हमारे पास, मुझे इस पूरे पूरे डेटा से कोई गर्ज ही नहीं है, मुझे गर्ज है सिर्फ और सिर्फ इस मेरे लिंक से।
अगर ये मेरा लिंक ठीक है, मुझे मेरा सारा सारा डेटा मिल जाएगा, बट अगर लिंक में अगर ये सेवन बैंड से हट गया मुझे कोई डेटा नहीं मिलने वाला। एंटर करूँगा इस चीज को, एपीआई की इज इनवैलिड है, ठीक है। मुझे रिकर्स है सिर्फ और सिर्फ मेरे उस एक लिंक से। हम लोग क्या काम कर सकते हैं, इस लिंक को यूज कर सकते हैं अपने काम में लाने के लिए। कोई मसला यहाँ तक किसी को? आपने सबने अपना अकाउंट जरूर बनाना है। और हाँ, एक चीज आप लोग जो फेस करोगे वो ये होगी कि जैसे आप लोग अप, इस अपना ये पूरा का पूरा यूआरएल कॉपी करके न्यू टैब पे पेस्ट करोगे, आपका सारा का सारा जो डेटा होगा ना वो आ रहा होगा आ, कुछ इस तरह से, ठीक है। आपका सारा डेटा बाय डिफॉल्ट कुछ इस तरह से आ रहा होगा, मेरा सारा डेटा आ रहा है कुछ इस तरह से। मेरा सारा डेटा इस, इसलिए इस, इस तरह से इसलिए आ रहा है because मैंने अपनी एक्सटेंशन इंस्टॉल की है, ब्राउजर एक्सटेंशन है जेसन व्यूअर के नाम से, जिससे आपका जो डेटा होता है वो थोड़ा सा अच्छा दिखाता है हमें। ये भी आप देखो कि सारा का सारा वही डेटा है, बट उसने बिल्कुल एक दूसरे के साथ रैप किया हुआ है, हमें प्रॉपर समझ भी नहीं आ रही है। तो इसको थोड़ा सा बेहतर दिखाने के लिए देख लो, जेसन व्यूअर के नाम से एक्सटेंशन है, वो आपने अपने ब्राउजर में इंस्टॉल करनी है। अगर आप जाओ ब्राउजर में, आप लिखो JSON viewer extension, Chrome extension, ठीक है, तो आपको मिल जाएगी आपकी एक्सटेंशन पहले नंबर पर ही। इसको जो है आपने करना है बस ऐड टू क्रोम, जो मैंने पहले किया हुआ है, ऐड टू क्रोम आपने करना है बस इस चीज को। जैसे आप ऐड टू क्रोम करोगे इस चीज को आकर ऐड एक्सटेंशन करो इस चीज को, उससे ये होगा कि अब आप लोग आओगे यहाँ पर और अगर इसी, इसी पेज को अगर आप लोग आकर रिलोड कर लेते हो या इसको आकर रिलोड करोगे तो ये आपका कुछ इसी फॉर्म में आ जाएगा आपका डेटा सारा का सारा, ठीक है। तो बस आपने ये एक्सटेंशन जरूर इंस्टॉल कर लेनी है। तो ये हमारे पास एक तरह की एपीआई होती है। और एपीआई को फेच करने से पहले मैं आपको जरा बताना चाहूंगा कि एपीआई होती क्या चीज है। पता है किसको एपीआई क्या चीज होती है? एपीआई का मतलब होता है हमारे पास एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस, ठीक है। एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस क्या चीज होती है? आप कह लो कि एक हमारा पूरा का पूरा डेटा होता है जो कि हम लोग एक सर्वर से लेकर आते हैं अपने फ्रंट एंड के पास। आप कह सकते हो कि ये जो हमने, ये हमारे पास एक लिंक है ना, ये उनके एक सर्वर का लिंक है और हमने इस सर्वर के थ्रू उनका ये सारा का सारा जो डेटा है वो एक्सेस किया है और हम इस डेटा को यूज कर सकते हैं अपने फ्रंट एंड के ऊपर। सिंपल एपीआई हमारे पास कह लो कि एक ऐसी चीज है जो कि एक डेटा को एक सर्वर से लेकर लाती है एक यूजर के पास। डेटा सर्वर से क्या आएगा यूजर के पास, हमारी एपीआई काम कर रही होती है, ठीक है, डन है। आप इसकी, इसकी जो एग्जांपल है वो कुछ हिस्सा से ले सकते हो। आप जाते हो एक अपने रेस्टोरेंट के अंदर और वहां पर जाकर आप जो हो, आप वहां पर कस्टमर हो उनके, वहां पर जाकर आप ऑर्डर करते हो उसको, आता है ऊपर से वेटर आपका ऑर्डर लेता है, अपने किचन में जाता है, आपको अपना जो बना हुआ है वो सारा ऑर्डर आपको लाकर दे देता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है वो जो आपका वेटर है ना, वो आपका एपीआई है। वो गया अपने किचन में, मतलब अपने सर्वर में, वहां से उसने क्या काम किया, अपना डेटा लिया, मतलब अपना लंच लिया या जो भी आपका ऑर्डर था वो पकड़ा और आके यूजर को दिया, मतलब कस्टमर को दिया।
क्या काम करता है हमारा एपीआई? एक सर्वर से एक डेटा को लाएगा और एक यूजर को वो डेटा दे देगा। सिंपल, जैसे वेटर जाएगा एक किचन में, एक सर्वर में, वहां से वो ऑर्डर पकड़ेगा और कस्टमर को लाकर दे देगा। इतना सा काम है एपीआई का। कोई मसला, कुछ ज्यादा ही मैंने खुल खुल के बता दिया है। डन है? एपीआई क्लियर होगी सबको? तो ये हमारे पास एक एपीआई है, हम लोग इस लिंक के थ्रू जो है इस पूरे पूरे डेटा को एक्सेस कर सकते हैं एक सर्वर के थ्रू। और इसी के साथ साथ जो है ना हमारे पास डिफरेंट तरह की एपीआई होती हैं। Let suppose super hero API, super hero API नाम से पता चलता है कि क्या काम होगा इसका। दुनिया में जितने भी सुपर हीरो, जितनी भी आपने मूवीज देखी हैं, सभी के उसके अंदर नाम होंगे, सभी के, ठीक है। और मैं एक काम कर रहा हूं, मैं आपको दिखाता हूं एक अपना सुपर हीरो एपीआई के ऊपर मैं आपको लेकर ही चलता हूँ। सुपर हीरो एपीआई, ठीक है। अब इस एपीआई के अंदर क्या चीज है? इस एपीआई के अंदर आपको दुनिया भर के सुपर हीरोज मिलने वाले हैं। यहाँ ऑब्वियस आपको इसके ऊपर भी अपना अकाउंट बनाना पड़ता है, ठीक है। और ये आपको उनका बताता क्या, उनका क्या क्या डेटा आपको बताता है, आईडी बताएगा, उनकी पावर बताएगा, उनकी बायोग्राफी बताएगा, उनकी अपीयरेंस बताएगा, वर्क बताएगा, काम क्या करते हैं, कनेक्शन बताएगा, इमेज बताएगा, ये सारी चीजें वो बता देगा हमें कि क्या क्या ये उसकी चीजें meaning intelligence, strength, speed, durability, power, combat, हर एक चीज आपके सुपर हीरो की वो हमें बताएगा कि ये ये उसकी जो है फंक्शनैलिटीज है, उसके फीचर्स ये हैं हमारे पास यहाँ, ठीक है। हमारी सुपर हीरो एपीआई ये है। इस तरह हमारे पास जो है नासा एपीआई होती है। नासा एपीआई क्या काम करती है? वो नासा का जितना भी डेटा है ना वो हमें ला कर देती है। ओरिजिनल इन्फॉर्मेशन होती है वो, ऐसा कोई फेक इन्फॉर्मेशन नहीं है, ओरिजिनल इन्फॉर्मेशन देती है हमें वो नासा की एपीआई। हमारे पास स्पॉटिफाई एपीआई होती है। स्पॉटिफाई एपीआई क्या काम करती है? हमारे सारे सारे गानों का डेटा ला कर देती है, किस गाना किसके ऊपर जो है पिक्चराइज हुआ है, उसका सिंगर कौन है, उसकी एक्टर एक्ट्रेसेस कौन है, सारी चीजें। हमारे पास मूवीज एपीआई है, अगर आप चाहो चेक करो अपनी मूवीज एपीआई के ऊपर जाओ, मूवीज एपीआई और मूवीज एपीआई, आपको मूवीज यहाँ पे आके मिलने वाली हैं। चेक कर लें आप लोग यहाँ पे आके, वो हमें बताएगा मूवीज की API, rapid API dot com होता है ये। यहाँ पे आपको अपनी सारी मूवीज का डेटा मिलता है, जितनी भी आपकी मूवीज होने वाली हैं। मूवी डेटा प्रॉपर उनकी एक डेटाबेस होती है, वहां से आपको सारी चीजें मिलती हैं। अब यहाँ पे उसने ये चीजें दी है, अगर मैं इसके ऊपर आकर क्लिक करता हूँ, चेक करते हैं कि क्या दिखाता है हमें ये। रैपिड एपीआई एक बहुत बड़ी एप्लीकेशन है जहाँ पर हमें वो चीजें सारी सारी दिखाता है। पेज not found का वो मुझे कह रहा है, ये कनेक्ट टू एपीआई का वो बता रहा है हमें। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, बेस्ट फॉर नेटफ्लिक्स है ये। अगर मैं इसके ऊपर आकर क्लिक करता हूँ तो साइन अप वगैरह मुझे करना पड़ेगा इन सब के लिए, ठीक है। Discover API test from your browser, connect करो अपने कोड के साथ, सारी चीजें आप लोग काम कर सकते हो इसके अंदर रहकर। तो एपीआई का काम, और जब हम लोग अपना प्रोफेशनली काम कर रहे होते हैं ना, एपीआई हमारे लिए बहुत जरूरी होती हैं। जैसे कि ये है, APIs हमारे लिए क्यों ज़रूरी होती हैं? Let suppose मुझे क्या काम करना हो, मुझे बनानी हो मेरी एक फ़ूड की वेबसाइट, एक मुझे रेस्टोरेंट अपना बनाना हो, रेस्टोरेंट बनाना है मुझे। मैं क्या काम कर सकता हूँ वहाँ पे जाके, या तो मैं अपने सारे के सारे ऑर्डर्स वहाँ पे लिख सकता हूँ, कस्टम डेटा ऐड करता हूँ। जैसे मैंने अपना एक एरे बनाया, उसके अंदर आईडी, नेम, ईमेल वगैरह वो सारी चीज़ें ऐड कर दी थी वहाँ पर जाके, ठीक है। वो मैंने अपना डेटा ऐड किया था, कस्टम डेटा। क्या हो मुझे हज़ार दो हज़ार चीज़ें ऐड करनी हो वहाँ पर जाकर, क्या मैं एक एरे बनाता रहूँगा, फिर उसको उसके अंदर फिर मैं मल्टीपल ऑब्जेक्ट बनाऊँगा, हज़ार दो हज़ार, मैं अपना खुद डेटा बनाऊँगा। वहाँ पर हम लोग फिर अब क्या काम करते हैं, बनी बनाई APIs को, बिल्ट इन APIs को यूज करते हैं हम लोग, ठीक है। जैसे कि फूड एपीआई आपको बहुत मिलने वाली है, आप लोग यूज कर सकते हो उन सब चीज़ों को। अगर आप ये मूवी एपीआई के ऊपर चलते हो, गेट स्टार्टेड के ऊपर आओ आप लोग, यहाँ पे नीचे इसने कुछ ना कुछ चीज़ें तो दी होंगी, ऑथेंटिकेशन, या ये इसने भी यहाँ पर देखो, इसने भी एपीआई की दी होती है। उस स्पेसिफिक एपीआई की के थ्रू ही जो होता है ना, आप अपनी उस एपीआई को एक्सेस कर सकते हैं। जैसे मैंने ये न्यूज़ एपीआई को किया हुआ है। तो बताने का मेन मकसद ये है कि आप लोगों ने आगे जाके APIs में बहुत काम करना है। जब हम लोग अपने बैकएंड में काम करेंगे, बैकएंड में हम लोग अपनी APIs, APIs खुद बना रहे होते हैं। मैंने आपको APIs का भी जो डेफिनेशन बताई वो क्या बताई कि एक सर्वर से डेटा लेकर आती है हमारी एपीआई यूजर के पास। हमें पता है बैकएंड में हमारा सर्वर ही बन रहा होता है आगे, ठीक है। पाली उसमें बैठे हैं यार, इतना लेट क्यों हो गया बिलाल? जो है ना हमारे पास आ, हमारा बैकएंड का जो सर्वर होता है वो भी हमारा एक सर्वर है, और हम लोग आगे जाके ये काम करेंगे, अपने फ्रंट एंड से बैकएंड को रिक्वेस्ट भेजेंगे, उस एपीआई के ऊपर रिक्वेस्ट भेजेंगे, वो बैकएंड की जो सारा डेटा होगा ना वो हमें हमारे फ्रंट एंड में शो करवा देगा, वो भी एक एपीआई होगी। तो इसलिए हमें पता होना चाहिए कि APIs किस तरह से वर्किंग कर रही होती है हमारी। ओके है, यहाँ तक कोई मसला किसी को भी? तो मैं क्या काम करूंगा, मैं इस एपीआई को फेच करूंगा आज की ही क्लास में, और पहले हम लोग जो है अपने useEffect को देखते हैं, क्योंकि useEffect के थ्रू ही जो है हम लोग अपना एपीआई को फेच कर सकते हैं। ओके, कोई मसला यहाँ तक किसी को? तो आपने सभी ने जो है ना अपना ये अकाउंट बना लेना न्यूज़ एपीआई के ऊपर, वरना उजैर के यूज करना, इसका पासवर्ड तो सबको पता चल ही गया होगा, ठीक है। तो ये आप लोग सारे काम कर सकते हो। मैं इसको खत्म कर रहा हूँ, और ये मेरा एक लिंक है, इस लिंक के थ्रू जो है मुझे मुझे अपना सारा सारा काम करना है। आ जाओ जरा इधर, और अब हम लोग क्या काम करते हैं, अब आके हम लोग अपना वही स्टार्ट करते हैं useEffect. तो रिएक्ट कोर्स, इसको जरा राइट क्लिक करके ओपन विद कोड करते हैं और जरा चेक करते हैं। तो लास्ट क्लास में हमने ये काम किया था अपना, और रिएक्ट कोर्स, और ओके ठीक है, आ, एक और क्लास बैच था, उसमें मैं उनको फ्रंट से बैकएंड पर किस तरह से रिक्वेस्ट जाती है वो दिखा रहा था। तो मैंने आप ही का ये वाला प्रोजेक्ट खोल लिया था, उसी के अंदर हमने बैकएंड पर रिक्वेस्ट भेजी थी एक्सियोस के थ्रू, तो उसको देखने की जरूरत नहीं है, मैं इसको वैसे ही खत्म कर रहा हूँ यहाँ पे आके, ठीक है। Backend API dot JS इसको मैं वैसे ही डिलीट कर देता हूँ यहाँ पे आके। ओके, यहाँ पे आके मैं अपने उसी कॉल करवाऊंगा शॉर्ट सर्किट्स वाले कंपोनेंट को, और मैं पहले इसको जरा npm start कर देता हूँ ताकि मुझे ये सजेशन साथ साथ देता रहे। क्लियर करो, npm start करो इस चीज को आकर, एरर आने वाला है मेरे पास, देखते हैं क्या क्या एरर आने वाला है। आई थिंक कंडीशनल रेंडरिंग वाली बुक थी। ऊपर वाले इसको बैक एंड एपीआई को खत्म करो, यहाँ से आके कंडीशनल रेंडरिंग को जो है मैं कॉल करवा दूंगा यहाँ पे आके। एरर आ गया, ठीक है, उसको मैं कंडीशनल रेंडरिंग देता हूँ अपनी, ठीक है। सेव ब्राउजर, कंपाइल कर रहा है मेरा ये, ओके है। तो लोडिंग हो रहा है हमारे पास यहाँ पे आके। हमने देखा था कि कंडीशनल रेंडरिंग किस तरह से होती है। हमने बोला था कि अगर हमारा जो लोडर है, इस लोडिंग हमारी एक स्टेट थी, हमने उसे बोला था कि अगर हमारी वो स्टेट जो है वो ट्रू है तो आप हमें लोडिंग शो करवा दो, वरना आप हमें हमारा वो ब्राउज़ जो कंटेंट है वो शो करवा दो। हुक्स के अंदर ही हमने शॉर्ट सर्किट्स को देखा था, ये है बाय डिफॉल्ट आई थिंक हमारे यहाँ पे हमने एक स्टेट अपनी बनाई थी, बनाई हुई है यहाँ पे। अब अच्छा ऊपर वो कंडीशनल रेंडरिंग वाला है, ये है। हमने उससे बोला था कि अगर हमारी जो स्टेट है वो ट्रू है तो आप क्या काम करो, लोडर का कंपोनेंट शो करवाओ, वरना आप हमें हे शो करवा दो। तो फॉल्स थी बाय डिफॉल्ट, बट हमने इसको उल्टा कर दिया, नॉट का ऑपरेटर ऐड कर दिया था हमने साथ साथ, तो वो उसको ट्रू कर रहा था। अगर मैं इसको हटा देता हूँ तो ये अब मुझे ये हे शो करवा देगा कुछ इस तरह से। डन है। शॉर्ट सर्किट जो हमारी कंडीशन रेंडरिंग ये थी, बट मैं इसको अब खत्म कर रहा हूँ। यहाँ पे आके अपना बना रहा हूँ एक न्यू फोल्डर जिसका मैं नाम रखूंगा मेरा useEffect, ठीक है। और उससे पहले मैं एक और चीज ये करूंगा कि थोड़ा सा अपना जो है ना ब्राइटनेस बढ़ाऊंगा, क्योंकि मुझे यहाँ पे प्रॉपर दिख ही नहीं रहा। चलें जी, तो ये कुछ सीन है हमारे पास यहाँ पे। अब मैं आ रहा हूँ कंडीशनल रेंडरिंग को खत्म करते हैं और useEffect के ऊपर चलते हैं। एक फाइल बना रहा हूँ मैं यहाँ पे आके जिसको मैं बोलूंगा मेरा useEffect component dot J S X, J S X, okay. R F C E करते हैं इस चीज को और सेव करो इस चीज को। ऐसी इस इधर आकर मैं अपना एक एच वन का टैग ऐड करता हूँ जिसको मैं बोलूंगा मेरा useEffect component, डन है। और इसको कॉल करवाते हैं हम लोग यहाँ पे आके कंडीशनल रेंडरिंग के बजाय useEffect वाला कॉल करवा दो हमें, ये वाला, डन है। इसको खत्म करेंगे और ठीक है। और हमारे ब्राउजर में आ रहा है useEffect कंपोनेंट, कोई मसला यहाँ तक किसी को भी। अब आ जाओ जरा हम लोग, और अब हम लोग बात करते हैं अपने इसी useEffect के कंपोनेंट के ऊपर कि useEffect का कंपोनेंट जब वो क्या काम कर रहा होता है। और useEffect एक हुक है हमारे पास। अच्छा, हुक्स के मैंने आपको कुछ रूल्स बताए थे, शायद नहीं बताए लेकिन अब बता देता हूँ, अब बता रहा हूँ। useEffect का जो जितने भी हमारे हुक्स है ना, सभी का ये रूल है, एक तो उनके साथ यूज लगेगा हमेशा सभी के साथ ही, ठीक है। उनका एक रूल है कि कभी भी आप उनको जो है अपनी किसी भी इफ एल्स कंडीशन के अंदर यूज नहीं करते हो, कभी भी यूज नहीं कर सकते। Let suppose if else condition मैंने लगाई और मैं इसके अंदर अपना useEffect नहीं कर सकता, मुझे एरर दे देगा। सेव करके अगर मैं आपको दिखा दूं तो मुझे वो एरर दिखाएगा। अगर मैं इसको प्रॉपर आपको करके दिखाऊं कुछ इस तरह से, मैं अभी आपको इसका सारा स्ट्रक्चर बता दे, दिखा देता हूँ, बट मैं आपको फिलहाल ऐसी एक चीज दिखा रहा हूँ। ये एरर क्या आने वाला है, ये चेक करो एरर क्या आ रहा है। React hook useEffect is called conditionally. React hooks must be called in exact same order in every component render. आप कभी भी अपने किसी भी हुक को किसी भी if else condition के अंदर कॉल नहीं करवा सकते हो। मैंने यहाँ पे आके अपनी एक इफ की कंडीशन ऐड की है और उसके अंदर मैंने क्या काम किया, मेरे useEffect को कॉल करवा दिया, वो एरर दे रहा है मुझे। हम लोग if else के अंदर नहीं कर सकते, बट हुक के अंदर हम लोग अपनी if else use कर सकते हैं। If else के अंदर हुक नहीं आ सकते, बट हुक के अंदर if else आ सकते हैं, ठीक है। एक रूल है इसका। तो हम लोग क्या काम करते हैं, सबसे पहले अपने useEffect को देखते हैं। सबसे पहले आपको ऊपर इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा, ऊपर इसको इंपोर्ट कर लो आकर। मैं यहीं पे आके जैसे हमने यूज स्टेट किया था वैसे यहाँ पे आके इसको मैं useEffect करूंगा। डन है। और इसका जो सिंटैक्स है वो कुछ ये होता है हमारे पास, आप लिखते हो useEffect कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से कॉल होगा और ये एक पैरामीटर भी ले, ले रहा होता है इस तरह से हमसे आके ब्रैकेट लेते हैं और आपका एरो फंक्शन कुछ ये useEffect का जो सिंटैक्स है वो हमारे पास कुछ ये होता है, ठीक है। और ये एक सेकंड पैरामीटर लेते हैं हमसे इस कॉल बैक के बाद, वो होता है हमारे पास एक एम्प्टी एरे, कुछ इस तरह से। हमारे पूरे useEffect का जो सिंटैक्स है वो कुछ ये है। अब जरा इसके बारे में जरा देखते हैं कि ये सिंटैक्स काम किस तरह से कर रहा होता है हमारा। ये सिंटैक्स हमारा मिली काम इस तरह से कर रहा होता है कि अगर मैं यहाँ आता हूँ, मैं इसको हटा रहा हूँ और मैं यहाँ पे आके ऐसी एक कंसोल डॉट लॉग कर रहा हूँ और उसको उसके अंदर आकर मैं लिखता हूँ मेरा useEffect component, useEffect rendering, done है। useEffect rendering एक ये हो गया और उसके बाद रिटर्न के अंदर भी एक मैं कंसोल डॉट लॉग कर रहा हूँ मेरी कंपोनेंट रेंडरिंग, ठीक है, कुछ इस तरह से, कोई मसला। और इसको जो मैं अपनी एक कर्ली ब्रेसेस के अंदर ऐड करूंगा ना, कुछ इस तरह से कंसोल डॉट लॉग, और मैं इसको रिटर्न से पहले ही कर देता हूँ, या मर्जी मुझे करना है। यहाँ तक क्लियर है? सिर्फ मैंने कंसोल डॉट लॉग ऐड किया एक useEffect के अंदर और एक उसके बाहर। और अब आकर जरा आप लोग मेरा ब्राउजर देखो कि कंसोल देखो कि होता क्या है वहां पे जाके। कंसोल चेक किया मैंने यहाँ पे आके, तो आप लोग चेक करो कि क्या दिखा रहा है वो मुझे यहाँ पे आके कंपोनेंट रेंडरिंग और उसके बाद useEffect rendering दिखा रहा है वो मुझे यहाँ पे आके। <clears throat> इसका ये मतलब है कि जैसे ही आपका कंपोनेंट रेंडर होता है ना, आपका useEffect वाला लॉजिक रेंडर हो जाएगा फौरन से। लाइक ये किसी तरह के कॉल के ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा होता कि यार आपको useEffect को कॉल करवाना पड़ेगा, ठीक है, किसी तरह की किसी भी चीज के ऊपर ये डिपेंड नहीं कर रहा था। जैसे हमारी यूज स्टेट डिपेंड कर रही थी, मैं उसको कॉल करवा रहा था कहीं पर, ऐसी है, ये कहीं पर डिपेंड नहीं कर रहा। जैसे ही मेरा कंपोनेंट कॉल होगा, जैसे मेरा कंपोनेंट रेंडर होगा, मेरा useEffect के अंदर जो भी लॉजिक पड़ा हुआ है वो रेंडर हो जाएगा। फिलहाल के लिए उसके अंदर पड़ा हुआ था सिर्फ एक useEffect rendering, वही उसने मुझे वैसे रेंडर करके दे दिया होगा। अगर इसके अंदर कुछ और लॉजिक होता तो वो उसने मुझे रेंडर करके देना था। ओके, तो यहाँ पे हमने ये चीज देखी कि useEffect हमेशा रेंडर होगा जैसे ही आपका जो कंपोनेंट है वो रेंडर हो रहा होगा। आप लोग क्या काम करते हो, आपका ये जो useEffect वाला है ना, मैंने आपको बताया था हमारा जो कंपोनेंट है उसकी तीन साइकिल्स होती हैं, तीन उसकी स्टेट्स होती हैं। कौन कौन सी? माउंटिंग, अपडेटिंग और अनमाउंटिंग। माउंटिंग क्या होती थी, हमारा कंपोनेंट यहाँ पर बन रहा होता है, अपडेटिंग अपडेट हो रहा था, कंपोनेंट चेंज हो रहा होता है, और अनमाउंटिंग डिस्ट्रॉय हो रहा होता है हमारा कंपोनेंट। अब यहाँ पे जो है ना useEffect हमारा ये काम करता था वो अनमाउंटिंग वाला भी, सॉरी कह रहा हूँ कंपोनेंट did mount वाला। कंपोनेंट did mount का मतलब ये होता था, ये क्लास बेस्ड कंपोनेंट का मैं आपको थोड़ा सा लॉजिक दे रहा हूँ। क्लास बेस्ड कंपोनेंट के अंदर ये इस तरह से काम हो रहा होता था। पहले होता वहां पर ये था, एक चीज होती थी कंपोनेंट did mount, वो क्या काम करता था, हमें बताता था कि ये कंपोनेंट जो है ना वो माउंट हो चुका है, बन चुका है हमारा ये वाला कंपोनेंट, ठीक है। बट उसके बाद जब useEffect निकला ना, तो ये useEffect एक तो कंपोनेंट did mount वाला भी काम कर रहा था और एक ही काम कर रहा था कंपोनेंट will mount का भी। अगर कंपोनेंट did mount को देखो और कंपोनेंट will mount को देखो, दोनों से क्या पता चल रहा है, अगर आपकी थोड़ी सी इंग्लिश अच्छी हो तो।
पास्ट और फ्यूचर।
पास्ट और फ्यूचर। कंपोनेंट did mount का मतलब कंपोनेंट बन चुका है, ठीक है। कंपोनेंट will mount का मतलब कंपोनेंट कंपोनेंट बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या सीन है, अच्छा ये अटक रहा था, यहाँ पे क्या सीन है हमारे पास जो useEffect था, जो useEffect है वो कंपोनेंट did mount वाला भी काम करता है और कंपोनेंट will mount वाला भी काम करता है। हमारे कंपोनेंट को इससे पहले बना भी लिया, लाइक वो काम भी कर रहा है और हमारा कंपोनेंट आगे बनाएगा भी, ठीक है। ये इसका मेनली काम हो सकता है यहाँ पे आके। तो अब इसको चेक करते हैं कि काम किस तरह से कर रहा होता है हमारा। पहले तो मैंने आपको ये चीज बताई कि ये हमेशा हमारे साइड इफेक्ट्स परफॉर्म करने में काम आता है। Side effects means out of the component आपका सारा काम। अब आउट ऑफ the component आपका काम क्या क्या हो सकता है? आउट ऑफ the component आपका कुछ ये काम हो सकता है। Let suppose अगर मैं टारगेट करता हूं आकर मेरे इसको टाइटल को, मेरे टाइटल का नाम इस टाइम पे क्या है, रेक्ट ऐप, ऐसी है, सबको नजर आ रहा है, रिएक्ट ऐप। मैं आगे मेरे आउट ऑफ the component काम हो रहा है, तो मैं यहाँ पे आके इसको चेंज कर सकता हूँ। किस तरह से मैं लिख सकता हूँ, मेरा डॉक्यूमेंट डॉट टाइटल के नाम से एक चीज होती है, डॉक्यूमेंट डॉट टाइटल, ठीक है। आप इसको is equals कर दो मेरे बैकटिक्स के, और आप कह रहे थे इस चीज को आ, न्यू टाइटल, कुछ इस तरह से। ये ब्राउजर में आ जाएगा ऊपर न्यू टाइटल, अगर आप चेक करो तो मेरा टाइटल, ठीक है। इसका मेरे कंपोनेंट के साथ कोई लिंक नहीं था, बट ऊपर उसने वो काम करके दे दिया मुझे। इसको मैं जरा बंद कर रहा हूँ कंसोल को, आप लोग देखोगे ऊपर वो मुझे न्यू टाइटल करके दे रहा है यहाँ पे आके। और इसी चीज को थोड़ा सा और बेहतर करने के लिए मैं ये काम करूंगा, एक, एक अपनी स्टेट भी ऐड करूंगा यूज स्टेट के थ्रू। यूज स्टेट, यार ये आजकल मुझे पता नहीं क्या वजह है, ये सजेस्ट नहीं कर रहा, कोई बात नहीं, हम लोग खुद इसको लिख लेते हैं, ठीक है। यूज स्टेट है तो इधर आते हैं हम लोग यहाँ पे आके और कॉन्स्ट टाइटल कॉन्स्ट टाइटल करते हैं इस चीज को, और मैं टाइटल इसको मैं वैल्यू करूंगा, const value comma set value is equals to मेरा यूज स्टेट कुछ ये, और बाय डिफॉल्ट मैं इसको जिक्र रख, रख रहा हूं मेरा जीरो। ओके, कुछ इस तरह से आ जाएगी। और ये जिसके बाद जो मेरा न्यू टाइटल है ना, इसको मैं बोलूंगा न्यू टाइटल और कॉलन करके मेरी वो वैल्यू कर सकता हूं मैं ऐसे कर सकता हूं ऐसे। इसका क्या मतलब होगा, आप मुझे मेरा टाइटल दिखने वाला है न्यू टाइटल जीरो। ब्राउजर पे चलते हैं तो आ रहा है मेरे पास न्यू टाइटल जीरो कुछ इस तरह से, ठीक है। हम लोग ये काम इस, इसके अंदर रहकर कर सकते हैं, वरना इसको मैं ये इस तरह से भी लेकर चल सकता हूँ अपनी if else conditions के अंदर। मैंने बताया कि useEffect जो है if else के अंदर नहीं आ सकता, but if else useEffect के अंदर आ सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसके अंदर अपनी if else conditions add कर रहा हूँ। मैं बोलूंगा अगर मेरी जो वैल्यू है ना, वैल्यू जो मेरी स्टेट है, अगर वो जो है वो आ, बोलता हूँ ग्रेटर देन, अगर वो ग्रेटर देन जीरो है तो, तो ही आप ये काम करो। अगर वो ग्रेटर देन जीरो तो आप, तो आप जाके उसका टाइटल चेंज करो, वरना आपने उसका टाइटल चेंज नहीं करना। तो बाय डिफॉल्ट मेरे पास आना चाहिए वही, अ, रिएक्ट ऐप कुछ इस तरह से, ठीक है। बट अगर ये कभी चेंज हो रही हुई तब जाकर ये मुझे यहाँ पे शो करवा देगा। तो मैं इसको चेंज भी कर देता हूँ। नीचे चलते हैं ब्राउज अपने वेब पेज में, और मैं इसको अपना एक एच वन देता हूँ। इसको मैं बोलूंगा, अ, कर्ली ब्रेसेस के अंदर आकर मेरी value, value save browser zero आ गई मेरे पास। मैं इसको थोड़ा सा सेंटर में करता हूँ ताकि आपको प्रॉपर ये दिखे। तो मैं इसको जो है स्टाइल इनलाइन स्टाइल कर रहा हूँ कर्ली ब्रेसेस के अंदर डिस्प्ले कॉलन फ्लेक्स, उसके बाद मेरा justify content, justify content colon centre, और मेरे इतना सा अगर मैं करता हूं तो, और फ्लेक्स डायरेक्शन भी कॉलम करूंगा मैं, कॉमा करके मेरी फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलन कॉलम, सही है, कुछ इस तरह से आया। और अलाइन आइटम इसकी सेंटर करते हैं जरा आके, अलाइन आइटम्स कॉलन मेरा सेंटर, और ये इस स्ट्रिंग के अंदर आएगा, डन है, ठीक है। मैं बस ये काम करना चाह रहा था। तो सीन कुछ है, मैं अपना एक बटन भी बनाऊंगा यहाँ पे आके, तो जो बटन जो है वो इस वैल्यू को अपडेट कर रहा होगा, अपडेट वैल्यू, कुछ ऐसे मैंने बटन बना दिया अपना। जैसे इसके ऊपर क्लिक होगा मेरा ये वाला जो जीरो है वो अपडेट होगा, जो ये जीरो कहाँ से आ रहा है मेरा, मेरी स्टेट के थ्रू आ रहा है यहाँ पे आके, ठीक है। तो अब मुझे पता है कि अगर मेरे पास यूज स्टेट है और उसकी वैल्यू मैं बाय डिफॉल्ट यूज कर रहा हूँ, अगर मुझे इसको अपडेट करना है तो मैं किस तरह से अपडेट कर सकता हूँ,
चेंज करते
सेट जो मेरे पास फंक्शन है मैं उसको यूज कर सकता हूँ ना यहाँ पे आके सेट वैल्यू को। तो मैं यहीं पे आ जाऊंगा बटन के ऊपर और ऑन क्लिक का एक इवेंट ऐड करते हैं, और इधर आकर हम लोग क्या काम करते हैं, एरो फंक्शन लगाएंगे, वरना क्या होगा वो इन्फिनिट लूप में चला जाएगा।
मैं इसको बोलूँगा सेट वैल्यू को टारगेट करो, आप क्या काम करो, आप वैल्यू प्लस वन कर देना वहाँ पे जाके, ठीक है? सेट वैल्यू को पास करोगे वैल्यू प्लस वन। तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या है, यहाँ पे भी ज़ीरो है, ऊपर भी बाय डिफ़ॉल्ट रिएक्ट आ रहा है, और ऊपर मैंने इफ़ कंडीशन अपनी लगाई हुई है। क्या लगाई है कि अगर वैल्यू जो है वो मेरी ज़ीरो से बढ़ जाती है तो आपने वो काम करना है, टाइटल चेंज करना है। अभी मेरी वैल्यू ज़ीरो है तो वो चेंज नहीं कर रहा। अगर मैं इसको आकर करता हूँ अपडेट, तो अब उसे मेरा टाइटल भी चेंज किया, ऊपर टाइटल चेक करो और ये यहाँ पे भी ऑब्वियस है वो चेंज कर रहा है। लॉजिक समझ आया किस तरह से हमने काम किया है सारा सारा? तो इस तरह से होता ये है, हम लोग अपने आउट ऑफ़ the component रहकर काम कर रहे होते हैं इन सब चीज़ों का। डन, ये हमारा सारा काम कर रहा है, प्रॉपर वर्किंग में है। अब एक तो ये चीज़ होगी, इससे हमें ये चीज़ समझ आ गई कि यार हम लोग अपना आउट ऑफ़ द कंपोनेंट रहकर जो है ना सारा अपना काम कर सकते हैं, हमें कोई मसला नहीं है यहाँ पे आके। हम लोग एक और भी काम कर सकते हैं इसकी, इसी के अंदर रहकर एक, और वो काम क्या है, हम लोग अपना जो वेब पेज है ना उसका साइज़ चेक कर सकते हैं, बिकॉज़ वो भी आउट ऑफ़ द कंपोनेंट काम हो रहा होगा। जो मेरा ये पूरा वेब पेज आ रहा है ना, इसको विंडो बोलते हैं हम लोग, हमारी जो विंडो है वो। तो मैं अपनी एक और स्टेट यहाँ पे आके ऐड कर कर रहा हूँ। इस बार चलते हैं और इस बार आके अगर वापस नहीं दे रहा, मैं इसी को डुप्लीकेट करूँगा कंट्रोल डी करके, और इस बार इसको मैं दूँगा मेरा साइज़, ठीक है, सेट साइज़ और साइज़ हो जाएगा, सेट साइज़, और यहाँ पे आके हो जाएगा वो मेरा साइज़, ओके। और इसको मैं बाय बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे रहा हूँ, मेरी विंडो डॉट इनर विड्थ के नाम से एक मेरे पास होता है यहाँ पर फ़ंक्शन जेएस के अंदर बिल्ट इन होता है। ये जावास्क्रिप्ट के अंदर इसका कोई हमारी रिएक्ट के साथ लिंक नहीं है, हमारे पास जेएस के अंदर ही लिंक्ड होता है पहले से, ठीक है, उसके अंदर बिल्ट इन है। तो इससे होता यह है कि हमें प्रॉपर इसकी विड्थ बता रहा है हमारी पूरी स्क्रीन की क्या है, विंडो डॉट इनर विड्थ। अगर मैं यहाँ पे आके नीचे आऊँ और यहाँ पे आकर जो मैं अपना एक विंडो साइज़ भी ऐड करता हूँ, useEffect के बाद जो मैं अपना एक विंडो साइज़ ऐड कर देता हूँ, इसको मैं बोल देता हूँ मेरा आ, एक एच वन के अंदर ही विंडो कॉलन करके और कर्ली ब्रेसेस ऐड करो अपनी। किसी ने ज्वाइन किया? नहीं किया। कर्ली ब्रेसेस अपनी ऐड करते हैं और यहाँ पे आके मैं अगर लिखता हूँ मेरा साइज़, मेरी स्टेट का नाम, सेव करो ब्राउज़र में और जरा चेक करो, ये है इसका साइज़ बाय डिफ़ॉल्ट 1280, ठीक है। साथ में पिक्सल्स ऐड कर देते हैं क्योंकि मेरे लिए पिक्सल्स के अंदर ही होता है, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या है, मेरी इस विंडो का साइज़ है 1280 पिक्सल्स, और अगर मैं इसको जो है छोटा करता हूँ, अभी वो मुझे 1280 पिक्सल दिखा रहा है, अगर मैं इसको आकर रिलोड करता हूँ तो वो मुझे कम फिर शो करवाएगा, कुछ इस तरह से एक हज़ार अठतीस हो गया, ठीक है। वापस बड़ा करते हैं, वापस ही हो जाएगा हमारे पास वही 1280। बट मैं ये काम नहीं करना चाह रहा हूँ यहाँ पे, मैं पता है क्या काम करना चाह रहा हूँ, मैं ये काम करना चाह रहा हूँ कि जैसे ही मैं छोटा करूँ ना, ऐसे ऐसे ही मैं छोटा करूँ तो प्रॉपर मुझे साथ साथ इसकी वैल्यू कम ज्यादा होती हुई दिखनी चाहिए, ठीक है। मैं ये काम करना चाह रहा हूँ यहाँ पे आके। तो इसके लिए हम लोग क्या काम करते हैं, वापस इसी useEffect को यूज करने वाला हूँ मैं यहाँ पे आके। तो हम लोग उसके लिए क्या काम करेंगे, अपना एक सेपरेट फंक्शन बनाने वाला हूँ मैं यहाँ पे आके। कॉन्स्ट करेंगे और इधर आकर मैं करूँगा मेरा रीसाइज विंडो के नाम से मेरा फंक्शन होगा, ठीक है।
और एक एरो फ़ंक्शन मैं पास कर सकता हूँ इसके अंदर आकर। डन है? और इसके अंदर आकर मैं क्या काम करूँगा, मैं अपने इस सेट साइज़ को टारगेट करूँगा। सेट साइज़ को मैं टारगेट करूँगा यहाँ पे आके। और उससे भी पहले मुझे पता होना चाहिए कि यार मैं यहाँ पे आके मेनली अपना एक इवेंट यूज़ करने वाला हूँ। रीसाइज के नाम पे मेरा इवेंट होता है। जेएस के अंदर ही बिल्ट इन इवेंट है। जैसे हमारे पास ऑन क्लिक का इवेंट था, ऑन माउस ओवर का इवेंट था, वैसे ही एक रीसाइज का इवेंट होता है। तो रीसाइज का इवेंट किसके ऊपर काम करेगा भला ये?
विंडो
विंडो के ऊपर काम करेगा। और वैसे मेरा ये विंडो का इवेंट है तो विंडो के ऊपर काम करेगा। मैं करूँगा मेरा window dot add event listener करो, जैसे प्योर जेएस हम लोग करते थे। Window dot add event listener करो और हमें पता है हमसे दो पैरामीटर ले रहा होता है। कौन कौन से पैरामीटर थे इसके?
एक
वेरिएबल
नहीं इवेंट था एक।
इवेंट था एक और हमारा फ़ंक्शन था।
और एक फंक्शन
एक इवेंट था, एक हमारा फ़ंक्शन था जो कि ये काम कर रहा था, ठीक है। हम लोग ये काम करें इवेंट लिसनर और मैं इसको ऐड कर रहा हूँ एक मेरा रीसाइज का इवेंट रीसाइजिंग के लिए। और सेकंड पैरामीटर इसका होगा कि आपने फ़ंक्शन कौन सा रन करना है इसके ऊपर आकर।
रीसाइज विंडो
और अच्छा मैंने गलती कर दी, मैंने रिसाइज विंडो के फ़ंक्शन के अंदर ही अपना इवेंट लिसनर ऐड कर दिया, मैंने इसको ऐड करना है मेरे इस useEffect के अंदर आकर, ठीक है। और ऊपर वाले को मैं फ़िलहाल के लिए कमेंट कर दूँ, उसकी मुझे ज़रूरत नहीं है। और ये जो रिसाइज विंडो है ना, इसको मैं कॉल करवाऊँगा यहाँ पे आके बस, ठीक है। रिसाइज विंडो डन है या ना कोई मसला? और अब इस रिसाइज विंडो के अंदर चलते हैं, जरा इसको सेट करते हैं। मैं बोलूँगा सेट साइज़ जो है ना हमारे पास, सेट साइज़ आप उसको पास कर दो उस टाइम की विंडो डॉट इनर विड्थ, उस टाइम पर जो उसकी विड्थ होगी। सेव करते हैं, जरा ब्राउज़र में आते हैं, जरा चेक करते हैं कि क्या कहता है हमें। ब्राउज़र में और जरा इसको स्मॉल करते हैं तो चेक करें। जैसे मैंने स्मॉल किया एक हज़ार इकतालीस हो गया, छोटा अगर मैं इधर आकर ऐसी करता हूँ इस चीज़ को तो मुझे ऐसी शो करवाता जाएगा कि क्या क्या आपका साइज़ जो छोटा बड़ा हो रहा है यहाँ पे आके। समझ आ रही है किस तरह से ये काम कर रहा है हमारा? ये काम हो रहा है आउट ऑफ़ the component रहकर काम हो रहा है ये, ठीक है। तो आप लोगों को अगर इस तरह का कोई भी आउट ऑफ़ the component रहकर काम करना हो, आप लोग क्या काम करोगे, useEffect को यूज़ करोगे।
ऐसा हो सकता है कि एक फ़ंक्शन आपने एक फ़ाइल में बनाया लेकिन बटन दूसरी फ़ाइल में वहाँ पर कॉल कर
हो सकता है प्रॉप्स के थ्रू उस फ़ंक्शन को पास कर दो उस बटन के पास,
दूसरी फ़ाइल में।
दूसरी फ़ाइल में पास कर दो उसको,
लेकिन अगर वो कंपोनेंट जो है वो एक्सपोर्ट ना हो रहा हो तो।
तो उसको एक्सपोर्ट करेंगे ना फिर। लाइक हम हमारा जो प्रॉप है उसका लॉजिक ही ये था कि आपका अगर आपका कंपोनेंट कॉल हो रहा होगा वहाँ पर आप उसको पास कर सकते हो अपने प्रॉप को। आपको फिर अपने कंपोनेंट को कॉल करना पड़ेगा और फिर वहाँ पर उसको पास करना पड़ेगा। या फिर आप ये भी काम कर सकते हो कि आप कंपोनेंट को कॉल कराना चाह रहे हो, अगर आपका एक सेपरेट फ़ाइल के अंदर एक सेपरेट फ़ंक्शन है, आप सिर्फ़ उस फ़ंक्शन को एक्सपोर्ट कर दो वहाँ से और फिर उसको इंपोर्ट कर लो जहाँ पे आपने यूज़ करना है, फिर वहाँ पर जो काम करेगा आपका सिंपल इंपोर्ट एक्सपोर्ट। बट ये समझ आ गई मैं विंडो की, की ठीक है। अब जब इस चीज़ के में समझ आ गई है ना, अब आप लोग एक चीज़ को और गौर से देखोगे और वो चीज़ क्या है, हमारी वेबसाइट की परफॉर्मेंस। हमारी वेबसाइट की परफॉर्मेंस बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जब कभी भी आप किसी भी बड़ी कंपनी में जाते हो ना, वो आपसे ये क्वेश्चन करते हैं कि आप किस तरह से अपनी वेबसाइट की जो है परफॉर्मेंस अच्छी कर सकते हो।
हमें पता है जैसे मैं क्लिक करता था मेरा एक इवेंट फायर हो रहा होता था, जैसे मैं अपना माउस किसी बटन के ऊपर लेकर जाता था मेरा एक इवेंट फायर हो रहा होता था। अपना अगर हम बटन माउस हटाता हूँ तब भी एक इवेंट फायर हो रहा है। अगर मैं क्लिक कर रहा हूँ इवेंट फायर हो रहा है, छोड़ रहा हूँ एक इवेंट फायर हो रहा है मेरे पास, ऐसे ही है। बट क्या हो कि मैं जैसे इसको छोटा बड़ा कर रहा हूँ, ये देखो मैंने इतने से टाइम में कितनी बार इसको जो है छोटा बड़ा किया है, मुझे नहीं पता कि कितनी बार मैंने बड़ा छोटा बड़ा किया है और कितनी बार मैं कितनी बार मेरे जो इवेंट है वो फायर हो रहा है, मुझे नहीं पता इसका। क्या पता है? नहीं पता। तो इससे हमारी एप्लीकेशन की जो परफॉर्मेंस है ना वो बहुत खराब हो जाती है। आप लोग जरा इस चीज को चेक करोगे, कंसोल डॉट लॉग, और उसके बाद ऐसे मैं इसको इसके अंदर लिख रहा, लिख रहा हूँ रीसाइजिंग विंडो, ताकि मुझे पता चले कि कितनी बार जो है मैं इसको रीसाइज कर रहा हूँ, कितनी बार मेरा जो इवेंट है वो फायर हो रहा है। ये सिर्फ मैं इसलिए कर रहा हूँ, रीसाइजिंग विंडो। डन है, कोई मसला? कर सकता हूँ ऐसे मैं, कर सकता हूँ ऐसे। अब जरा इसको मैं छोटा बड़ा करके आपको दिखाता हूँ कि कितनी बार मैंने जो है मेरे एक इस इवेंट को फायर किया है। कंसोल के अंदर चलते हैं, बाय डिफॉल्ट नहीं आ रहा मेरे पास क्योंकि मेरा इवेंट फायर हुआ ही नहीं। छोटा करते हैं, जैसे छोटा किया क्या हुआ, रीसाइजिंग विंडो फायर हो गया। छोटा बड़ा अब इसको करके मैं चेक करता हूँ, चेक करो कितनी बार वो फायर होता ही जा रहा है। ठीक है, मेरा वो जो इवेंट है रीसाइजिंग विंडो वो आता ही जा रहा है वहां पर, मेरा सेम इवेंट बार बार फायर होता ही जा रहा है। और इवेंट फायर होने का ये मतलब है कि मेरा एक ही फंक्शन रीसाइजिंग विंडो जो फंक्शन था वो बार बार फायर, वो बार बार रन कर रहा है। ऐसे ही है, मेरा फंक्शन बार बार रन कर रहा है। जब एक ही बार में, अब ऑब्वियस अगर मैं यूजर हूं तो मुझे तो ये करने में मजा आ रहा है, मैं जो उसको चेक करूं मुझे करने में मजा आ रहा है, तो यूजर तो ऐसे ही आके हमारी एप्लीकेशन के ऐसी छेड़खानी करता रहेगा, ऐसे उसको तंग करता रहेगा, करता रहेगा। एट the end क्या होगा, हमारी एप्लीकेशन जो बहुत स्लो हो जाएगी, क्योंकि सेम इवेंट बार बार फायर हो रहा होगा, वो क्लियर नहीं हो रहा, बार बार फायर होता ही जा रहा है, वो ऐसे ही है, होता जा रहा है वो फायर। तो इस चीज को हमें रोकना पड़ेगा। देखो 83, ये 83 ऊपर, ऊपर 83 होंगे। इतनी बार मैंने अपने इस एक इवेंट को फायर कर दिया है, एक यूजर ने आकर मेरे इस एक, एक इवेंट को फायर कर दिया है, जिससे मेरी एप्लीकेशन की जो रिस्पॉन्सिवनेस है, और रिस्पॉन्सिवनेस कह रहा हूँ, आ, उसकी जो परफॉर्मेंस जो है वो बहुत खराब हो जाएगी, बहुत स्लो हो जाएगी मेरी एप्लीकेशन। अगर मैं इसको और ज्यादा थोड़ा सा करूँ ना, ये भी हो सकता है मेरी एप्लीकेशन यहीं पर क्रैश कर जाए। अगर मैं इसको थोड़ा सा और करता रहूँ इसी तरह थोड़ा और टाइम, आप देखोगे ऐसा स्लो हो जाएगी, एट the end वो क्रैश कर जाएगी। 111 हो गए, आहिस्ता आहिस्ता हो गया, स्लो हो गया ये अब मेरा काम, और एट the end crash कर जाएगी मेरी एप्लीकेशन। तो इस चीज से हमें बचना पड़ेगा। रिलोड करो इसको एक बार आकर, बस डन है। तो इस चीज से हमें किस तरह से बचना, और अगर आपको देखो ना, मैं आपको एक और चीज दिखाऊंगा, यहाँ पे आके आप पहुंचोगे अपने एलिमेंट्स के अंदर, और यहाँ पे आप लोग आओगे अपने इवेंट लिसनर्स के अंदर। मेरे लिए एक बटन होता है हमारे पास, मैंने पहले आपको इस बटन के बारे में नहीं बताया कि हमारे पास वो बटन होता है जो हमें बता रहा होता है कि आपका कौन कौन सा इवेंट कितनी बार फायर हो चुका है। और मैं इसके ऊपर आकर चेक करता हूँ ना, तो आप लोग नीचे नीचे आओ, स्क्रॉल करो, तो यहाँ पे आपके पास होगा ये रीसाइज का। क्लिक करो इसके ऊपर आकर। फिलहाल बाय डिफॉल्ट जो है ये एक बार इसी तरह से हो रहा है, एक बार रन कर रहा है ये। बट अगर मैं इसको आकर ये करता हूँ और इसको आकर जो है ना मैं थोड़ा और छोटा बड़ा करता हूँ, कोई मैंने इतनी बार कर दिया इसको, डन है। अब इसको बड़ा करो और अब जरा आओ इसी रीसाइज के ऊपर और अच्छा इसे मुझे ऐसे शो नहीं करवा रहा है यहाँ पे, मैं इसको एक बार आकर बस रिलोड कर लेता हूँ और अब दोबारा से जो है मैं इसको कर रहा हूँ, इसको मैं थोड़ा सा ये कर रहा हूँ, थोड़ा सा इसको ऊपर कर रहा हूँ, वापस एलिमेंट्स के ऊपर ही थोड़ा सा इसको मैं ऊपर लेकर जा रहा हूँ और मेरा रीसाइज का जो इवेंट है वो पड़ा हुआ है, कुछ नीचे पड़ा होगा, ये पड़ा है रीसाइज का इवेंट, ठीक है। छोट इसको जरा छोटा बड़ा करते हैं हम लोग आकर, तो इसको छोटा बड़ा करके किया हम लोगों ने, ये कर रहा है हमारे पास ये काम कुछ इस तरह से। और एट the end होगा क्या ना, ये जो मेरा इवेंट है अगर इसको खोल के आप लोग देखोगे तो ये इवेंट मल्टीपल टाइम फायर हो रहा होगा, ये रीसाइज का जो इवेंट है वो मल्टीपल टाइम फायर हो रहा होगा useEffect कंपोनेंट के अंदर जाकर। अगर आप इसी चीज को देखो, ये हमें सोर्स के अंदर लेकर चला जाता है उसका, ठीक है। हमारा कंपोनेंट मल्टीपल टाइम फायर हो रहा है, जिससे हमारी क्या मसला बनता है, वापस उसी परफॉर्मेंस में मसला बनता है। तो जब कभी भी ये हमेशा जरूरी चीज है कि अगर कभी भी जो है आप लोग कोई इस तरह का इवेंट अपना फायर करो जो कि आपको पता है कि यार बार बार वो यूजर फायर करेगा, तो फिर आपको जरूरी है आपके लिए कि जैसे वो इवेंट फायर हो आप उसको क्लियर भी कर दो, ठीक है। लेट्स सपोज एक और वेबसाइट जो मैंने आई थिंक आपको स्टार्टिंग में दिखाई भी थी, slavery footprint dot O R G, इस पे उन्होंने क्या काम किया, स्क्रॉल पर इवेंट अप्लाई किया हुआ है। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ स्क्रॉल होता है, ये क्लिक करो, स्क्रॉल हुआ, जंजीरें खुली। ये देखो क्या होता है क्या इसमें, स्क्रॉल होते हैं और वो मेरे जो हाथ है वो कंटेंट लेकर आते हैं सारा का सारा, ऐसे ही है। अब मैं एक यूजर, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है करने में, स्क्रॉल करने में, मैं इसको बार बार स्क्रॉल करता ही रहूंगा। ये किया, ऊपर आता हूँ, बार बार मैं उसको स्क्रॉल करता ही जा रहा हूँ, करता ही जा रहा हूँ स्क्रॉल उसको। अब इससे मुझे तो नहीं पता, लेकिन मुझे ना, अगर एक डेवलपर है उसको पता होगा कि यार यूजर इसको बार बार स्क्रॉल कर रहा है, ऑन स्क्रॉल का जो इवेंट है वो बार बार फायर हो रहा है, हो रहा है ना बार बार फायर, तो एट the end क्या होगा, एप्लीकेशन क्रैश कर सकती है, स्लो हो जाएगी एप्लीकेशन, अगर उसने जो है वो मेरे उस इवेंट को क्लियर नहीं किया होगा तो। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको कभी ऐसा लगे कि ये वाला इवेंट बार बार फायर होगा, उसको क्लियर भी करना है फिर आप लोगों ने। क्लियर हुआ यहाँ तक क्या मैं बात कर रहा हूँ, परफॉर्मेंस की बात कर रहा हूँ मैं। तो इस चीज को करने के लिए हम लोग फिर क्या काम करते हैं, हम लोग वापस आते हैं अपने इसी के अंदर। इसका ये खैर हमारे useEffect इफेक्ट का काम नहीं है, बट ये जो हमारे उस इवेंट को जो है रिमूव कर रहा होता है। इधर आ जाओ और इसको जो है आप लोग ऐसे ही कर देते हो, सिंपली मैं इसको आकर ये कर रहा हूँ। आप रिमूव डॉट एड लिसनर को यूज़ करते हो यहाँ पे आके, ऐसे ही इसको खत्म करो। रिमूव डॉट रिमूव विंडोज़ करूँगा मैं। विंडो के ऊपर था window dot remove event listener ठीक है? पहले एड इवेंट लिसनर था, अब रिमूव रिमूव इवेंट लिसनर है। और इसके ऊपर कौन सा इवेंट था वो? रीसाइज का। रीसाइज का इवेंट था और फ़ंक्शन क्या था? रीसाइज विंडो इससे ये होता है कि हमारा वो इवेंट जब वो रिमूव हो जाता है फिर। जैसे एक बार वो रन किया, उसके बाद वो रिमूव भी हो जाएगा, कोई मसला नहीं बनेगा हमें फिर वहाँ पर जाकर। इससे ये होगा कि जैसे यूज़र फायर करता रहेगा साथ साथ वो क्लियर भी करता रहेगा उस चीज़ को एट then वो हमारी जो स्टोरेज है, हमारी जो कुकीज होती है, उस पर स्टोर नहीं होगा जाकर, हमारी एप्लीकेशन स्लो नहीं होगी फिर। बाउंसर आगे समझ? ठीक है? तो ये कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं हमारे लिए, ये हमें पता होनी चाहिए हमारी एप्लीकेशन की एप्लीकेशन के अंदर किस तरह से काम कर रही होती हैं। तो ये तो क्या थोड़ा सा आउट ऑफ़ द कॉन्टेक्स्ट काम चला गया हमारा, जो मैंने ये आपको दिखाया इवेंट लिसनर वगैरह का। बट ये जो एड इवेंट लिसनर था, ये हमारा इसी इसी useEffect का काम था कि आप इसी के अंदर रहकर अपना ये भी काम कर सकते हो कि विंडो को रिसाइज भी कर सकते हैं यहाँ पे आके, ठीक है? आउट ऑफ़ द कंपोनेंट काम हो रहा होगा हमारा, इतना तो हमें काम डन हो गया, यहाँ तक सबको क्लियर है? अब useEffect का ही जो है ना, एक प्रॉपर मैंने सेंटेक्स यहाँ पर बनाया नहीं है, मैंने useEffect का आधा सेंटेक्स लिखा है। useEffect के अंदर ही जो है ना एक और चीज़ होती है और वो होता है एक इसका सेकंड पैरामीटर, कॉमा करके आप ऐड करते हो अपना एक एम्प्टी एरे। अब useEffect का जो सिंटैक्स है वो पूरा हुआ है useEffect का, ठीक है। अब ये जो एम्प्टी एरे है ना हमारे पास, ये जो एम्प्टी एरे है ये क्या काम कर रहा होता है, इस एम्प्टी एरे का ये मतलब होता है कि आपका जो useEffect के अंदर जो भी लॉजिक पड़ा हुआ है ना वो रन करेगा सिर्फ और सिर्फ एक बार इनिशियल टाइम पर, उसके बाद वो रन नहीं करेगा आपका। अब इस काम को, इस चीज को करने का क्या मतलब है, इसको बत, ये बताने का क्या मतलब है, मैंने आपको बताया कि जैसे हमारा कंपोनेंट रेंडर होगा साथ ही हमारा useEffect वाला वाला लॉजिक रेंडर हो जाता है फौरन से। ऐसे ही हमने स्टार्टिंग में कंसोल डॉट लॉग करके चेक किया इस चीज को, हो रहा था। अब होता ये है, उसके बाद हमने ये भी चीज देखी कि जैसे जैसे मैं छोटा बड़ा करा था, मेरा जो यूज useEffect के अंदर लॉजिक था बार बार वो रेंडर कर रहा था, ठीक है। बाज़ औक़ात हम लोग चाह सकते हैं कि नहीं यार वो बार बार रेंडर नहीं होना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ वो उसी इनिशियल टाइम पर रेंडर होना चाहिए एक बार, उसके बाद वो रेंडर ना ना हो, ठीक है। वहां पर हम लोग फिर क्या काम करते हैं, ये अपना एम्प्टी एरे बोलते हैं, जिसको एम्प्टी डिपेंडेंसी बोलते हैं, कि इससे होता यह है कि अब आपका useEffect के अंदर जो भी लॉजिक पड़ा हुआ है ना वो सिर्फ और सिर्फ इनिशियल टाइम पर रेंडर होगा, बार बार रेंडर नहीं होगा। जिस तरह से लेट सपोज मैं आता हूं यहां पर ऊपर वाले के ऊपर चलते हैं, इसको मैं कमेंट कर रहा हूं, ऊपर वाले के ऊपर चलते हैं। क्या है, if else condition हमने लगाई थी, हमने बोला था कि वैल्यू अगर ग्रेटर देन जीरो तो आप डॉक्यूमेंट डॉट टाइटल को ये चेंज कर दो, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट क्या है हमारे पास, बाय डिफॉल्ट आ रहा है हमारे पास ये हमारी रिएक्ट ऐप। होना ये चाहिए कि जैसे क्लिक हो तो ये आना चाहिए न्यू न्यू टाइटल और आगे वन, ऐसे होता होना था ना। चेक करते हैं जरा इस चीज को, क्लिक करो इस चीज को आकर, ये वन हो गया बट ये अपडेट नहीं हुआ मेरा।
मैं इसको अपडेट कर रहा हूँ, ये मेरा अपडेट होता जा रहा है क्योंकि ये मेरा यूज़ स्टेट वाला काम था, बट ऊपर मेरा टाइटल जो है वो अपडेट नहीं हो रहा। टाइटल मेरा क्यों अपडेट नहीं हो रहा? क्योंकि उसने जो है इनिशियल टाइम पर एक बार उस चीज को रेंडर कर दिया है useEffect को, बार बार रेंडर नहीं करेगा अभी। अगर मैं इस चीज को आकर हटा देता हूं ये, ठीक है, अब आओ तो अब ऊपर चेक करके न्यू टाइटल 9 आ जाएगा।
लेकिन एक दफ़ा तो आना चाहिए था।
अब एक दफा आया था, हमें क्या काम किया हुआ है, हमने अपनी if else condition लगाई हुई है। अगर वैल्यू ग्रेटर देन 0 है तो आप ये काम करो। उसने वैल्यू को भी चेक किया, पहले कंडीशन को भी चेक किया कि यार वैल्यू इसकी कम है, उसे मतलब अपनी तरफ से रेंडर तो कर दिया, बट उसे वैल्यू को भी चेक करना था ना कि वैल्यू भी इसकी कम है, मैं 1 शो ही नहीं करवा सकता अगर वो 0 है तो। अगर मैं यही काम आप देखो, अगर मैं यही काम जो है ये करता हूँ, if, if के बाहर कर देता हूँ, ठीक है, कमेंट डन है। और उसके बाद आकर इसको मैं एक एम्प्टी ये दे पैरामीटर पास करता हूँ। क्लियर है यहाँ तक? अब क्या सीन है, इनिशियल टाइम पर वो एक बार रेंडर करेगा, उसके, उसके बाद वो रेंडर नहीं करेगा। देख लो इनिशियल टाइम पर एक बार रिलोड क्यों किया इसको, एक बार आकर हमने न्यू टाइटल 0 आ गया, इनिशियल टाइम पर रेंडर हो गया वो, बट उसके बाद वो रन नहीं होगा, उसके बाद रेंडर नहीं करेगा। डन हो गया यहाँ तक सबको, क्लियर है? तो ये जो हमारे पास हमारा है ना एम्प्टी एरे, इसको हम लोग बोलते हैं एम्प्टी डिपेंडेंसी। इसका ये मतलब होता है कि आपका useEffect के अंदर जो भी लॉजिक पड़ा हुआ है वो सिर्फ एक इनिशियल टाइम पर रेंडर करेगा, बार बार रेंडर नहीं करेगा। और अगर आप लोग चाहते हो कि नहीं यार कुछ चीजें जो है वो बार बार रेंडर होनी चाहिए और कुछ चीजें बार बार रेंडर नहीं होनी चाहिए, सिर्फ इनिशियल, इनिशियल टाइम पर रेंडर होनी चाहिए, तो फिर आप इसके अंदर आकर वो चीज पास कर दोगे। Let's suppose मेरी वैल्यू है जो मेरी स्टेट है, मैं अगर वो आकर पास कर देता हूँ तो मेरी वैल्यू जो है वो अब होगी, वो बार बार रेंडर होगी जब जब मेरा कंपोनेंट रेंडर हो रहा होगा, ठीक है। कुछ इस तरह से काम करता है हमारा ये एम्प्टी जो एरे होता है, ये देख लो अब वो साथ साथ काम कर रही होगी। बट अगर इस वैल्यू के अलावा कोई भी चीज है ना, वो सिर्फ इनिशियल टाइम पर रेंडर होगी। अगर मैंने कोई और अपनी स्टेट बनाई और वो मेरी यूज हो रही होगी इस useEffect के अंदर, तो वो सिर्फ यूज होगी, रेंडर होगी सिर्फ इनिशियल टाइम पर, उसके बाद रेंडर नहीं होगी वो। क्लियर हुआ यहाँ तक? थोड़ा सा डिफिकल्ट लग रहा है? नहीं लग रहा? अच्छा, यहाँ तक सबको क्लियर है? चलें जी, तो अब जरा हम लोग बात करते हैं कि यार हमें इसकी जरूरत क्यों पड़ रही है, ये जो हमारे पास एम्प्टी डिपेंडेंसी, इसकी जरूरत क्यों पड़ रही है, हमारा जो है डेटा है, आ, क्यों हम लोग नहीं कर सकते कि बार बार हमारा कंपोनेंट रेंडर होता ही रहे, ऐसा क्यों नहीं कर सकते हम लोग? मैंने आपको बताया कि यार हम लोगों ने जो है ना useEffect के थ्रू अपनी APIs को फेच करना है, डेटा, डेटा को फेच करना है। क्या हो कि मेरी वो 100 आइटम्स हैं न्यूज की, 100 आइटम्स हैं और वो बार बार फेच होती ही जाएं, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, बार बार रेंडर होती जाएं जब जब मेरा कंपोनेंट रेंडर होगा। क्या होगा फिर वहां पर जाकर?
लोड ज़्यादा हो
लोड ज्यादा होगा, एप्लीकेशन वापस वहां पर जाकर क्रैश कर जाएगी, क्योंकि एक ही डेटा बार बार फेच होता जा रहा है। फिर वहां पर हमें इस चीज की जरूरत पड़ेगी, वहां पर हम लोग चाहेंगे कि नहीं यार सिर्फ इनिशियल टाइम पर एक बार रन करे, उसके बाद ये रन नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अगर ये बार बार रन करती रही बहुत मसला बन जाएगा हमारे लिए, ठीक है। और इस चीज को मैं आपको थोड़ा सा करके दिखाऊंगा अभी।
मैं ये काम कर रहा हूँ, इस फ़ाइल को जो मैं ऐसे ही रख रहा हूँ और मैं useEffect के अंदर आकर अपना जो है एक न्यू फ़ाइल जनरेट करूँगा इसी फोल्डर के अंदर API fetch dot JSX ठीक है? आर एफ़ सी ई करते हैं और अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि यार किस तरह से हम लोग अपनी एपीआई को फेच कर सकते हैं एक यूआरएल के थ्रू। अब तक तो हमने देखा कि यूज़ स्टेट के अंदर हम लोग हम लोग हम लोग अपना एडिट एक ऐड कर सकते हैं, फिर उसके अंदर हम लोग अपने मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स ऐड करते हैं ताकि हमारा डेटा बन जाए, बट अब हम लोग अपने उस यूआरएल के थ्रू ऐड करेंगे सारा का सारा डेटा। आ जाओ जरा इधर और अब जरा इसको काम में लेकर आते हैं। किस तरह से हम लोग काम में इसको लेकर आएँगे, मैं आ जाऊँगा यहाँ पर और मैं अपना एक वेरिएबल बनाऊँगा टॉप के ऊपर, ग्लोबल वेरिएबल होगा मेरा const URL is equals to एक स्ट्रिंग के अंदर मेरा ये सारा का सारा यूआरएल, कंट्रोल सी कंट्रोल we, कोई मसला डन है? कोई भी अगर इस यूआरएल के ऊपर जाता है ना तो उससे मेरा ये सारा का सारा डेटा मिलना चाहिए, तो बिल्कुल मिल रहा है, ओके। तो इसको बाकी सबको बंद कर रहा हूं मैं और इसको जरा स्टार्ट करते हैं। और ये जो मेरा एपीआई फेच है ना, मैं इसको कॉल कराऊंगा इंडेक्स डॉट जेएस के ऊपर जाकर, एपीआई फेच डन, ये हो गया। तो अब मुझे आ, मेरा ब्राउजर मैं यहाँ पे आके करता हूँ लोकल कॉलम थ्री थाउज़ेंड और एंटर, बिल्कुल ब्लैंक पे जा रहा है क्योंकि कोई भी चीज़ नहीं है, मैंने उसके अंदर कोई भी चीज़ ऐड नहीं की है, ठीक है। अब आ जाओ जरा इधर और अब हम लोग क्या काम करते हैं, हमारी न्यूज़ एपीआई बनाते हैं। यहाँ पे आके ट्राई करूंगा कि आज ही सारी मैं प्रॉपर एपीआई फेच करूं, वरना कल का दिन हमारे पास है ही। ये पूरा प्रोजेक्ट है जो कि मैंने अभी स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। एपीआई किस तरह से फेच करनी है हमने न्यूज़ एपीआई को, एपीआई फेच, और ये एपीआई फेच इधर हो गया और इधर आके मैं इसको जो कॉल करवाऊंगा वो भी एपीआई फेच करवाऊंगा, मैंने ऐप फेच करवाया हुआ है, एपीआई फेच डन। इधर आ जाओ, एक एच वन ऐड करो इसके ऊपर आकर और उसको मैं बोल दूंगा मेरी न्यूज एपीआई, ठीक है, न्यूज एपीआई। ये कुछ इस तरह से आ रहा है हमारे पास हमारी न्यूज एपीआई। उसके बाद हम लोग क्या काम करते हैं, इस यूआरएल को जरा चेक करते हैं कि ये किस तरह से काम कर रहा है हमारा। मैं बनाऊंगा अपनी एक स्टेट, यूज स्टेट ऊपर इंपोर्ट हो गई है और मैं इसको यहीं पर कर लेता हूँ यार यूज स्टेट, और मुझे useEffect भी चाहिए अपना, तो मैं दोनों को इंपोर्ट कर लूंगा, useEffect दोनों को इंपोर्ट कर लिया मैंने। Identify use state has already been declared, क्योंकि दो बार ही डिक्लेयर हो गया ये, ठीक है। इसको हटाते हैं, डन है। और क्या कह रहा है वो, मसला क्या कर रहा है, ओके, और क्या मसला कर रहा है भला ये, एक एरर मुझे दे रहा है, एक्सपेक्टेड एन असाइनमेंट और function call instead saw an expression. Okay, ये यूज स्टेट ना, यहाँ पे यहाँ पे मसला कर रहा है यूज स्टेट में। यहाँ पे आऊंगा मैं अपनी स्टेट पर प्रॉपर बनाऊंगा कॉन्स्ट न्यूज के नाम से और सेट न्यूज, इनको करो यूज़ स्टेट के equal is equals to use state और बाय डिफ़ॉल्ट एक एम्प्टी एरे मैं ये रखूँगा इस चीज़ को। अभी एम्प्टी एरे मैंने क्यों रखा है? इस एम्प्टी एरे को मैंने इसलिए रखा है क्योंकि सारी सारी जो मेरी पूरा का पूरा जो यूआरएल है ना, वो इस एम्प्टी एरे के अंदर रेंडर होने वाला है आगे जाके। तो मैंने बस इसको पूरी एपीआई को आगे जाके रेंडर करना है इस एरे के अंदर मींस इस न्यूज़ वेरिएबल के अंदर आकर। इसका मतलब यही होना कि ये एक न्यूज़ वेरिएबल है, उसकी वैल्यू क्या एक एम्प्टी एरे है, ऐसी है ना। तो मैं आगे जाके ये जो मेरा पूरा का पूरा यूआरएल है, इसको मैं यहाँ पे आके रेंडर करूँगा इस एरे के अंदर। इधर आते हैं हम लोग अपना, और अब हम लोग बात करते हैं अपना useEffect के अंदर किस तरह से हम लोग अपनी एपीआई को फेच कर सकते हैं। अब मैं बना रहा हूँ अपना एक फंक्शन जिसके अंदर मेरी प्रॉपर फेचिंग हो रही होगी सारी एपीआई की, और उस फंक्शन को मैं कॉल करवा दूँगा डायरेक्ट मेरे उस useEffect के अंदर, या फिर मैं ये भी काम कर, कर सकता हूँ कि useEffect के अंदर ही डायरेक्ट अपना फंक्शन बना दूँ। दोनों ऑप्शन है मेरे पास। तो मैं पहले इसको थोड़ा सा खोल के करने के लिए चाह रहा हूँ, तो मैं एक सेपरेट फंक्शन बनाऊँगा const fetch news, fetch news, सही है, कुछ इस तरह से डन हो गया फेच न्यूज। अब ये फेच न्यूज किस तरह से काम कर रहा होता है हमारा, और यहाँ पे आके हम लोग जरा सी बात करने वाले हैं अपने सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस जावास्क्रिप्ट की। क्या चीज होती थी बरीरा? सिंक्रोनस और एसिंक्रोनस जावास्क्रिप्ट बताया हुआ है ना मैंने, I think so. हाँ फिर ठीक है,
नहीं पता। भूल गया है पता नहीं।
इब्तिसाम
सर एसिंक्रोनस जो था I think वो नॉन ब्लॉकिंग कोड
सही है, सही बात कर रही है। एसिंक्रोनस नॉन ब्लॉकिंग कोड होता है हमारे पास यहाँ पे। वो क्या काम करता है कि अगर आपका कोड, कोई भी ऐसा कोड जो कि हो सकता है कि एग्जीक्यूशन में टाइम ले ले, तो वो आपके कोड को ब्लॉक नहीं करता, वो बैकग्राउंड में चला जाता है, अगला कोड रेंडर हो जाता है। ये हमारे पास एसिंक्रोनस होता है, और सिंक्रोनस blocking code, वो Blocking code होता है, ठीक है, ओके।
Non blocking code. Bonus.
Synchronous blocking code और एसिंक्रोनस नॉन ब्लॉकिंग कोड होता है। तो यहाँ पे आके हम लोग वही काम करने वाले हैं। Let's suppose हम लोग एक गूगल से एपीआई को फेच कर रहे हैं और यहाँ पे हम लोग गूगल से ही कर रहे हैं। ये हमारे पास एक, सिर्फ एक यूआरएल पड़ा हुआ है, हम लोग वहाँ से एक एपीआई को फेच कर रहे हैं। हो सकता है हमारा इंटरनेट स्लो हो, बाय एनी चांस अगर हमारा इंटरनेट स्लो है तो हो सकता है फेचिंग में टाइम ले ले। तो मैं ये नहीं चाहूँगा कि मेरा अगला कोड जो वो ब्लॉक हो जाए। तो मैं फिर क्या काम करूँगा, मैं इसको एसिंक्रोनस बनाऊंगा, नॉन ब्लॉकिंग बनाऊंगा। तो नॉन ब्लॉकिंग मैं इसको किस तरह से बनाऊंगा, मैं बनाऊंगा, लिखूंगा यहाँ पे आके अपने फंक्शन के अंदर लिखूंगा एसिंक, एसिंक इसको बोलते हैं एसिंक्रोनस। इससे ये होगा कि मेरा ये पूरा का पूरा जो फेच न्यूज फंक्शन है ये एसिंक्रोनस बन जाएगा, एसिंक्रोनस। ओके, इधर आ जाओ और अब जरा अपनी फेचिंग करते हैं। ये जो इस चीज को जरा बहुत ध्यान से देखो, बिल्कुल नई चीज है आपके लिए। पहले वाली चीजें तो चलो थोड़ी बहुत रिपीट रिपीटिव हो रही थी, ये बिल्कुल न्यू चीज है आपके लिए, ठीक है। मैं आ रहा हूँ यहाँ पे आके और मैं अपना एक फंक्शन बना रहा हूँ। और फंक्शन क्या रहा हूँ, वेरिएबल बना रहा हूँ, कॉन्स्ट कर रहा हूँ मैं इसको, और मैं कर रहा हूँ इसको मेरा रिस्पॉन्स वेरी वेरिएबल का नाम है const response is equals to fetch करो। फेच क्या है, एक बिल्ट इन मेथड होता है जो कि आपकी किसी भी लिंक के अंदर के सारे के सारे डेटा को फेच कर रहा होता है।
ठीक है, ये फेच एक बिल्ट इन मेथड है, मेथड है तो मैं इसको कॉल करवाऊंगा कुछ इस तरह से, ऐसे ही है ना। तो फेच एक बिल्ट इन मेथड होता है, तो हमने इसको एक वेरिएबल की इक्वल किया हुआ है। फेच को मैं पास करूंगा मेरा एक यूआरएल जो ऊपर मैंने अपना वेरिएबल बनाया यूआरएल, वो मैंने पास किया इस चीज को। इतने से कोड से हुआ ये है कि वो फेच कर चुका है इस यूआरएल को, इसके अंदर जितना भी डेटा पड़ा वो उसको फेच कर चुका है यहाँ पे आके। ठीक है, अगर मैं आप लोगों को कंसोल डॉट लॉग करके दिखाता हूं ना मेरा ये रिस्पॉन्स, तो आप लोग देखोगे मुझे वो सारा का सारा रिस्पॉन्स मेरी कंसोल में दिखेगा, लेकिन वो तब दिखेगा जब मैं मेरी इस फेच न्यूज फंक्शन को कॉल करवाऊंगा ना। ये तो कहीं पर कॉल ही नहीं हो रहा। मैं इसको कॉल करवाऊंगा मेरे useEffect के अंदर, क्योंकि मैंने बताया कि useEffect के अंदर हम लोग अपने APIs को फेच कर रहे हैं। मैं इसको यहाँ पे आके कॉल करवाऊंगा कुछ इस तरह से और मैं बोलूंगा फेच न्यूज। डन है, कर सकता हूं ऐसे मैं, या तो ये काम करो या फिर डायरेक्ट इस पूरे को उठाकर कंट्रोल एक्स करके ये भी कर सकते हो, बात एक ही है, कोई मसला नहीं है हमें यहाँ पे आके। ठीक है, बट मैंने आपको थोड़ा तोड़ के दिखाया ताकि आपको प्रॉपर समझ आए। ये तो फेच न्यूज हमने यहाँ पे आके कॉल करवा दिया। अब अगर आपको मैं दिखाऊं ना, मुझे प्रॉपर मेरा data as an readable form में तो नहीं दिखाएगा, पर मुझे कोई कुछ ना कोई चीज कंसोल में मेरी दिखाएगा जरूर। आप आओ और जरा चेक करो मेरा कंसोल के क्या दिखाता है वो मुझे कंसोल, और आप लोग चेक करोगे तो क्या चीज दिख रही है आप लोगों को, एक प्रॉमिस। मैंने प्रॉमिस के बारे में थोड़ी बहुत बात की थी पहले। प्रॉमिसेस क्या चीजें होती हैं? प्रॉमिसेस होते हैं हमारे पास, आ, कह लो कि वो काम जो अभी पूरा नहीं हुआ है, पूरा होना है अभी उसने। प्रॉमिसेस की स्टेट्स होती हैं हमारे पास। आ, मेरी इसकी दो स्टेट्स होती हैं, एक होती है सक्सेस की और तीन होती है सॉरी, सक्सेस की कि हो गया सब कुछ, प्रॉमिस ने प्रॉपर पूरा रिटर्न करवा दिया। एक होती है फॉल्स की कि वो नहीं हुआ, रिटर्न नहीं हो पाया, या एक होती है पेंडिंग की कि अभी जो है ना उस पर रिक्वेस्ट जा रही है, प्रॉपर उसका रिस्पॉन्स अभी आया नहीं है। तो ये जो स्टेट है ये पेंडिंग पे शो करवा रहा है मुझे। अगर मैं इसको एक बार रिलोड करवा दूं ना तो आप लोग चेक करोगे पेंडिंग आगे शो कर रहा है, दिख रहा है सबको पेंडिंग। तो एक प्रॉमिस रिटर्न हो जरूर रहा है बट वो अभी पेंडिंग में प्रॉपर मुझे मेरा सारा का सारा डेटा नहीं आ रहा। अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को खोल के दिखाऊं आप लोगों को, आप लोग देखोगे इसके अंदर ये स्टेट मुझे बता रहा है फुलफिल्ड होती है, सॉरी मैं आपको वो बता सक्सेस बता रहा है, फुलफिल्ड होती है वो, फुलफिल्ड, ठीक है। तो ये क्या चीज है, मेरे पास एक प्रॉमिस है जो कि अभी पेंडिंग स्टेट में है, अभी ये प्रॉपर जो है ना मेरा पूरा पूरा रेंडर नहीं हुआ। वो बता रहा है कि इसके अंदर ये एक यूआरएल पड़ा था हमारे पास, इस यूआरएल को आपने फेच किया है, रिस्पॉन्स हमारे पास ये आया है कुछ इस तरह से, ठीक है। ये कोई रीडेबल फॉर्म में नहीं है हमारे पास, हम लोग चाहते हैं इसको रीडेबल रीडेबल फॉर्म में लेकर आना। तो हम लोग क्या करते हैं फिर अपने उस प्रॉमिस को प्रॉपर कर देते हैं फुलफिल्ड, ठीक है। अब ये पेंडिंग पर है तो इसको फुलफिल आप किस तरह से करते हो, जब कभी भी आप लोग किसी भी एपीआई को फेच कर रहे होते हैं ना गूगल से, गूगल से आपकी कोई एपीआई आ रही है और आप उसको फेच कर रहे हो, आप पर ये लागू है, आप उसको कन्वर्ट करोगे हमेशा जेसन फॉर्म में।
जेसन फॉर्म में। जेसन क्या चीज है? जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट नोटेशन इसको बोलते हैं, जो कि ये डेटा होता है हमारा ये। और इसको अगर नहीं देखना तो पैकेज और जेसन की फाइल चेक कर लो ये, ठीक है। ये क्या है, वो क्या, ये हमेशा इसका एक रूल है कि आप जब भी फेच करते हो ना, आपको उसको जेसन में कन्वर्ट करना पड़ता है अपने प्रॉमिस को फुलफिल करने के लिए, ठीक है। तो हमें इसको, वो जो हमारा एक रिस्पॉन्स वेरिएबल है ना, उसको मुझे किस तरह से इस फॉर्म के अंदर जो है ना चेंज करना है। तो मैं किस तरह से करूंगा, मैं यहाँ आऊंगा और मैं यहाँ पे आके अपना एक न्यू वेरिएबल, वेरिएबल बनाऊंगा, const data is equals to, और मैं करूंगा मेरा वो जो रिस्पॉन्स ऊपर वेरिएबल था डॉट जेसन, बस रिस्पॉन्स डॉट जेसन। इससे क्या होगा, वो एज एन जेसन फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है बस। अब अगर आकर मैं यहां पर रिस्पॉन्स की जगह मेरा डेटा करता हूं ना, अब मुझे मेरा सारा सारा डेटा दिखेगा, जितनी भी मेरी न्यूज है। अब मेरा प्रॉमिस जो है वो फुलफिल हो चुका है। यहाँ कोई मसला यहाँ तक किसी को?
सर ये
यू
हाँ जी, पहले आप, पहले आप बोले।
ये फेच ए यू आर एल है, इसके आगे जेएसएन नहीं कर सकते डायरेक्ट।
यही पूछना था मैंने, U R L dot JSON नहीं कर सकते,
इसके आगे कर सकते हैं, वैसे भी कर सकते हैं,
फिर हमारा एक वेरिएबल बच जाएगा।
एक वेरिएबल बचेगा। मैं आपको थोड़ा सा खोल के दिखा रहा हूँ बस, लाइक आप लोग ये काम कर सकते हो, डॉट करके इसी को आगे जेसन फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो। कंट्रोल जी या ओहो कंट्रोल वाई करो इस चीज को, कंट्रोल जी, ठीक है। तो आप लोग क्या काम कर सकते हो, इसी को जेसन फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो, आपको कोई मसला नहीं बनने वाला। हाँ, ये इस तरह से कॉल हो रहा होगा, ठीक है, ये भी कर सकते हो, तो ये एक ही बात हो जाएगी, ठीक है।
नहीं, अब रिस्पॉन्स आया।
हाँ, अब ये डेटा आ जाएगा, इधर रिस्पॉन्स आ जाएगा, तो बात एक ही है यहाँ पे आके भी, ओके है। अब अगर मैं ऐसी ब्राउजर में जाऊंगा ना तो मुझे अभी भी एरर देने वाला है एक, और अब जरा आप लोग देखोगे कि वो एरर क्या है, और मैं इसको वापस से खोल के आपको दिखा रहा हूँ कुछ इस तरह से। डेटा, इधर भी डेटा करते हैं, सेव करेंगे, ब्राउजर में आते हैं और जरा चेक करते हैं कि एरर क्या आएगा हमारे पास। इधर आते हैं और अब जरा इस एरर को आप लोग पढ़ोगे गौर से कि ये एरर किस चीज का है। Response dot JSON is not a function, ठीक है। रिस्पॉन्स, ये जो हमारा जेसन है, मैंने उसको कॉल करवाया यहाँ पे आके, ऐसे ही है ना, वो कह रहा है कि यार ये एक फंक्शन है नहीं, आप इसको कॉल करवा रहे हो। मैंने काम ठीक किया हुआ है यहाँ पे, इसको कॉल मुझे करवाना है, बट मुझे यहाँ पे आके एक और चीज ऐड करनी जो कि मैंने ऐड नहीं की हुई है, और वो होता है हमारे पास हमारा अवेट। एसिंक अवेट एक साथ काम करते हैं। जब आप अपने फंक्शन के अंदर, जो मेरा फंक्शन था फेच, फेच न्यूज, आप उसके अंदर जब आपने बोला कि ये एसिंक्रोनस फंक्शन होगा एक, ऐसे ही है, आपको फिर आगे बताना पड़ता है कि यार अवेट करेगा, ये क्या होगा, ये आपकी फेचिंग में मे बी टाइम ले सकता है, इस अवेट के थ्रू हम लोग बताते हैं कि हमारा जो प्रॉमिस है, वो प्रॉमिस रिटर्न करने में थोड़ा सा वेट करेगा, थोड़ा सा टाइम लेगा। बस ये एक आपने कीवर्ड ऐड करना होता है अवेट का। अब अगर इसको सेव करके मैं आऊँ मेरे ब्राउज़र में और इसको आकर रिलोड करते हैं आकर, अब आप लोग चेक करो क्या आ रहा है। स्टेटस ओके आ रहा है, टोटल रिज़ल्ट चौदह हज़ार सात सौ अठहत्तर और एरे है जिसके अंदर सौ हमारे पास आइटम्स हैं। अगर आप लोग उसको खोल कर चेक करोगे तो ये एरे है हमारे पास, सौ आइटम्स उसके अंदर आ रही हैं। खोलो इसको, हमारे पास न्यूज़ सारी सारी ये आ रही है। समझ आई? एसिंक अवेट को मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। एसिंक अवेट क्या चीज़ है? क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। देखो एसिंक का क्या मतलब होता है? उससे हम लोग अपने फ़ंक्शन को बताते हैं कि यार हमारा जो फ़ंक्शन होने वाला है ना, वो नॉन ब्लॉकिंग होने वाला है, ब्लॉक नहीं करेगा हमारे अगले कोड को, ठीक है। जब हम लोग अपने इस फेच को यूज़ करते हैं, ये हम, हम लोग मेनली कह लो कि यहाँ पे आके एक प्रॉमिस रिटर्न करवा रहे होते हैं, ठीक है। प्रॉमिस रिटर्न करवाने में हमेशा जो है हमें टाइम लग जाता है। तो जब टाइम लगता है ना, हमें उसको प्रॉपर बताना पड़ता है कि आपको वेट करना पड़ेगा अवेट का कीवर्ड यूज़ करके, बस। तो इस तरह से काम कर जाएगा हमारा। और इसको सेव करके मैं आता हूँ मेरे ब्राउज़र में, मुझे मेरा सारा सारा कंसोल में डेटा दिखने वाला है, मुझे कोई मसला नहीं होने वाला है यहाँ पे। डन है, कोई मसला यहाँ तक आके किसी को भी।
एसिंक का वर्ड जो है वो हमेशा एरो फ़ंक्शन के साथ आता है।
हाँ, आप सिंपल फ़ंक्शन के साथ भी लिख कर सकते हो, बस फ़ंक्शन से पहले लिख लिख देना आप उसको, ये आपका प्रॉपर इसका सिंटैक्स बनेगा। एसिंक और अवेट अवेट आपको फिर इन दोनों के साथ ऐड करना पड़ेगा, फेच के साथ भी और रिस्पॉन्स के साथ भी। ये जो है आपके वेरिएबल्स के नाम है, ठीक है, और ये रिस्पॉन्स डॉट जेसन जो आपके पीछे वेरिएबल डॉट को डॉट जेसन में कन्वर्ट करता है। यहाँ तक क्लियर है सबको? तो हमारा सारे साथ जो डेटा है वो कंसोल में आ रहा है। अब मुझे सिंपली सिर्फ़ यही काम करना है, इधर आओ और सिर्फ़ और सिर्फ़ इस न्यूज़ के ऊपर मैप का मेथड अप्लाई करो, सारा काम बन जाना है हमारा। तो मैं कल करूँगा, लेकिन अभी मैं आपको सिर्फ़ एक चीज दिखा रहा हूँ कि क्यों हमें जरूरत है इसकी, इस एम्प्टी डिपेंडेंसी की क्यों हमें जरूरत है। मैं आता हूँ यहाँ पर और मैं यहाँ पे आके सेट करता हूँ मेरे सेट न्यूज़ जो मेरा ऊपर फ़ंक्शन था, और उसको मैं पास करूँगा मेरा ये वाला डेटा जो मेरा वेरिएबल है, जिससे उसके पास मेरा सारा सारा डेटा चला जाएगा, ताकि मैं आगे जाके मैपिंग प्रॉपर कर सकूँ अपनी। ठीक है, पास कर दिया जब मैंने इस चीज को, इस चीज को आकर सेव करेंगे, ब्राउजर में आएँगे तो अब जरा आकर चेक करो, मेरा ये जो डेटा है ना वो फेच होता ही जा रहा है बार बार, होता जा रहा है बार बार। तो जब ये बार बार डेटा फेच होता जा रहा है, मेरा क्या होगा at the end, crash, at the end crash ही कर जाएगी।
Performance.
देखो ना सौ सौ करके कितने हमारे पास आइटम्स आ रही हैं एक टाइम पे, तो एट the end क्या करेगा, मेरी एप्लीकेशन को क्रैश कर जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे हमें जरूरत है हमारे इस एम्प्टी एरे की, एम्प्टी डिपेंडेंसी की। इससे ये होगा कि हमारा ये जो फंक्शन है ये सिर्फ और सिर्फ इनिशियल टाइम पर रेंडर करेगा एक बार, बार बार रन नहीं करेगा ये। बाउंसर आगे सारी समझ, बाकी कल इसकी मैपिंग करेंगे इंशाल्लाह। डन है, एंड करेंगे इस चीज को।